जय हिंद future officers, welcome to MP exams wallah। So guys, ये है हमारा एपिसोड नंबर थ्री और आज के एपिसोड में हम लोग आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड, मध्य प्रदेश की हिस्ट्री से रिलेटेड काफी सारी बात करने वाले हैं। So in today's lecture I am going to talk about n number of different things. कल के लेक्चर में आप लोगों ने देखा, मैंने कई सारे मॉन्यूमेंट्स के बारे में भी बताया, पैलेसेस के बारे में भी बताया, मैंने आप लोगों को ट्राइब्स के बारे में बताया, ट्राइब्स के डांस के बारे में बताया, ट्राइब्स के फोक लिटरेचर, फोक आर्ट के बारे में बताया। I told you n number of things. आज की क्लास में हम लोग क्या-क्या बात करने वाले हैं? सो गाइस, आज की क्लास में we are going to talk about MP tourism. ठीक है, आज आप लोग टूर करने वाले हैं पूरे के पूरे संपूर्ण मध्य प्रदेश का। पहला पॉइंट क्लियर है। दूसरी चीज जो आज हम बात करने वाले हैं वो सारी की सारी यूनेस्को हेरिटेज साइट्स के बारे में, और थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग, डिटेल में, राइट, डिटेल में पढ़ने वाले हैं हम लोग। क्लियर है? Then next one जो हम बात करने वाले हैं मकबरों के बारे में, टॉम्स के बारे में। Tombs, M A U S A U L E U M S, mausoleums जो बोला जाता है, टॉम्स के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। फिर कई सारी आर्कियोलॉजिकल साइट्स के बारे में, आर्कियोलॉजिकल साइट्स के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। हम लोग आर्कियोलॉजिकल साइट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर कुछ रिलीजियस साइट्स के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे, रिलीजियस साइट्स के बारे में, और सब कुछ पिक्चर के फॉर्मेट में, पिक्चर के फॉर्मेट में रहेगा, राइट। ये आपको याद रखना है कि सारी चीजें जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सारी कुछ पिक्चर के फॉर्मेट में रहने वाली हैं। सो, आज हम लोग क्या स्टार्ट करेंगे, हम लोग जो कल का हम लोगों ने पढ़ा था थोड़ा बहुत, तो उसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। टिप्स एंड ट्रिक्स से मैं पढ़ाता ही हूं, आप लोग जानते हैं, सारी टेक्निक्स देता हूं ताकि आप लोगों को सारा का सारा जो भी जो भी ज्ञान दिया जा रहा है वो सब कुछ याद हो जाए। क्लियर है? चलिए, तो कल मैंने आप लोगों को कुछ बताया, थोड़ा बहुत हम रिवीजन करवा देते हैं मध्य प्रदेश का टूरिज्म। ये जो है एपिसोड, इसमें टूरिज्म के बारे में मैं बता रहा था। तो कल के एपिसोड में हमने जस्ट स्टार्ट ही करा था, यूनेस्को हेरिटेज साइट्स तक हम पहुंचे थे। आज हम लोग उसके बारे में और डेप्थ में जाएंगे, कुछ फेमस पर्सनालिटीज के बारे में भी बात करेंगे और सारा कुछ। सबसे बड़ी बात मालूम है क्या है, आपको एक एक लोकेशन यहां पर दिखाई जाएगी, सारी की सारी एचडी पिक्चर्स हैं। इतना मजा आने वाला है ना, इतना मजा कहीं नहीं आया होगा। <laughs> मैं गारंटी देता हूं, एश्योरिटी देता हूं, आप लोग खुद देखेंगे लेक्चर, आपको खुद समझ में आएगा कि अमन सर ने तो पूरा का पूरा मध्य प्रदेश ही घुमा दिया हमें। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देख लीजिए आप लोग मध्य प्रदेश टूरिज्म में हिस्टोरिकल और आर्कियोलॉजिकल साइट्स के बारे में अगर अपन चर्चा करें तो हिस्टोरिकली फोर्ट्स हो गए, पैलेसेस हो गए, टॉम्स हो गए, केव्स हो गई, राइट। ये चार पांच चीजें हैं। इसके अलावा हम देखें आर्कियोलॉजिकल में कई सारे जैसे कल्चर्स देखने को मिलते हैं, आदमगढ़ हो गया, कायत कल्चर हो गया, एरन इंस्क्रिप्शंस हो गई, राइट। तो ये हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर हम लोग रिलीजियस साइट्स में जैसे कि हम लोगों ने बात करी थी पहले भी, बुद्ध, जैन और हिंदुइज्म से related we are going to discuss in detail.
Then natural कुछ साइट्स है, जैसे पचमढ़ी हो गई, अमरकंटक हो गई, राइट। फिर आप देखेंगे भेड़ाघाट हो गया, कुछ कुछ नेशनल पार्क्स हो गए मध्य प्रदेश के और सेंचुरीज हो गई। तो कई सारी चीज जैसे नेशनल पार्क्स हो गए, तो ये एमपी ज्योग्राफी में आ जाएगा, राइट। बट थोड़ा बहुत हम लोग डिस्कस कर लेंगे कि हाँ भाई इंपॉर्टेंट फैक्ट्स क्या है हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, वो हम लोग देख लेंगे। फिर हम लोग जैसे फॉर एग्जाम्पल हिस्टोरिकल साइट्स जैसे हनुमंतिया टापू हो गया, भोजताल हो गया, कुछ डैम्स हो गए, राइट। फिर ट्राइबल रीजन्स में ये अलग अलग हाट के बारे में है, तो ये सब टूरिज्म के अंतर्गत आता है। ये अपन को बस इतना याद रखना है कि ये सारा का सारा सारा कुछ टूरिज्म के अंतर्गत आता है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। Now we talk about the Bharat Bhavan. ये मैंने कल आपको बताया था, कल का सारा का सारा रिवीजन हम लोग कर लेते हैं। तो भारत भवन के बारे में मैंने बताया था, किसने बनाया था ये भी मैंने आपको डिस्कस करवाया था। फिर इसके छह अलग अलग पार्ट हैं, इसके बारे में भी मैंने बताया था। फिर रविंद्र भवन यहाँ पर लिखा हुआ है, तो रविंद्र भवन के बारे में भी मैंने सारा कुछ डिस्कस करा था आप लोगों से। फिर आपने देखा होगा वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं कई सारी, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के बारे में भी मैंने आपको बताया था कि लाइक वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो हैं काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, और तकरीबन ये मान के चलिए कि 1100 के करीब साइट्स हैं अप्रॉक्सीमेटली। अब होता ही है ना कि मैं अगर यहाँ पे फिक्स्ड डेटा दे दूंगी, अभी 21 तो नहीं है क्योंकि दो तीन तो अभी इंडिया में ही ऐड हो गई हैं, लेकिन अगर मैं फिक्स्ड डेटा दे दूंगा तो होगा ये कि जब आप लेक्चर देख रहे होंगे फिर से आने वाले समय में एक महीने बाद, तो हो सकता है दो तीन साइट्स और ऐड गई हो गई होंगी इंटरनेशनली। तो मैं यही कहूँगा कि ये जो साइट्स होती है ना, तकरीबन एग्जाम के एक महीने पहले थोड़ा सा आप लोग डेटा टैली कर लिया करिए, क्योंकि जो अभी हम दिखा रहे हैं हो सकता है आने वाले समय में वो चेंज हो जाए डेटा। तो इसलिए डेटा के लिए टीचर के पीछे मत पड़ जाना कि अरे अमन सर आपने तो सब गलत पढ़ा दिया। ठीक है, डेटा है, डेटा थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है, बट याद रखिएगा। फिर हम लोगों ने सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करी थी। फिर world heritage sites Indian perspective से हम लोगों ने देखा था, जैसे अजंता हो गई, एलोरा हो गई, आगरा हो गया, ताजमहल हो गया। फिर आप देखेंगे कि एट प्रेजेंट जो जुलाई 2021 है टोटल 40 साइट्स लिखी हुई है, लेकिन अभी और ऐड कर ली गई है, तो इसको थोड़ा चेंज कर लीजिएगा, राइट। 40 नहीं है, अभी और ऐड करी गई है दो, तो उनके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। रिसेंटली अगर अपन देखें तो वही है, थर्टी एट साइट जयपुर हो गई, थर्टी नाइन साइट रामप्पा टेम्पल हो गया तेलंगाना का, फोर्टी जो साइट है वो धोलावीरा हो गई गुजरात की। फिर हम देखेंगे अभी अभी हाल ही में इकहत्तर वो forty first site, forty first site जो है, इकतालीसवीं जो साइट है वो है शांति निकेतन, शांति निकेतन, राइट राइट, ये आप याद रखिएगा। फिर दूसरी जो है, इस पे 100% क्वेश्चन मुझे ऐसा लगता है कि प्रोबेबिलिटी पूछा जा सकता है, तो दूसरी जो साइट है वो है Hoysala temple, Hoysala temple, temple, right, Hoysaleswara temple of Belur, Halebid and Somnathpur, right, ये हमें याद रखना है। तो यहां पर आप देखेंगे कि 41 में शांति निकेतन है 2023, अभी अभी ऐड हुआ है। और जो शांति निकेतन है वेस्ट बंगाल में है। फिर होयसाला जो टेम्पल्स है, राइट, ये बेलूर हालेविद करके है सोमनाथपुरा में, और ये कहां पर लोकेटेड है गाइस? तो याद रखना है कर्नाटक, कर्नाटका भाई, करना नहीं है नाटक, कर्नाटका, राइट, तो ये आप याद रखिएगा। Next we can see here, you can see here recently जो अभी मध्य प्रदेश में जो ऐड हुई है, तो वही है धुआंधार फॉल्स हो गया, मतलब रिसेंटली इसलिए क्योंकि अभी देखो रिसेंट में 2023 में तो कोई ऐड हुआ नहीं है, लेकिन अगर आपसे पूछा है कि हाल ही में कौन सी है, तो 2021 में आप तीन साइट्स के बारे में लिख सकते हैं, जिनमें से एक है धुआंधार फॉल्स जबलपुर, दूसरा है सतपुड़ा टाइगर रिजर्व होशंगाबाद, तीसरा है ओरछा टेम्पल ग्रुप जो कि है निवाड़ी में। कौन सा है गाइस? ओरछा टेम्पल ग्रुप जो कि है निवाड़ी में। वीडियो दिखाओ, राइट, तो ये आपको याद रखना है निवाड़ी में, right. Now we move on to the next one guys. तो यहां पर यूनेस्को क्या सीख करता है ये सब मैंने आपको बताया, दिखाओ, ठीक है। तो world heritage sites of Madhya Pradesh में अगर अपन देखते हैं तो यहां पर आप देखेंगे और भी साइट्स है मध्य प्रदेश की, जिनमें से हो गई एक खजुराहो टेम्पल ग्रुप, दूसरा हो गया सांची स्तूप, तीसरा हो गया भीमबेटका। ये आपको याद रखना है, खजुराहो टेम्पल ग्रुप, दूसरा हो गया सांची स्तूप और तीसरा हो गया भीमबेटका की गुफाएं, ये आपको याद रखना है। खजुराहो के बारे में मैंने कल एक्सप्लेन करा भी था। जो खजुराहो टेम्पल ग्रुप है वो पहली हेरिटेज साइट है मध्य प्रदेश की, जो कि 1986 में आई थी। कब आई थी? 1986 में। और ये जो टेम्पल ग्रुप है it is a special exhibitor of Indian architecture and craftsmanship. ये भी हमें याद रखना है कि भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि लाइक आप देखेंगे इसका जो आर्किटेक्चर है अपने आप में बहुत ज्यादा जबरदस्त है, ठीक है, तो ये भी आप याद रखिएगा। फिर हम लोग देखेंगे इसके अलावा फीचर्स क्या है, तो इसका जो फीचर है वो नगरा स्टाइल टेम्पल्स में आता है। अब देखो दो प्रकार के टेम्पल्स होते हैं, जो नॉर्थ में देखने को मिलता है उनको हम नागरा स्टाइल बोलते हैं, नागरा स्टाइल जो नॉर्थ में देखने को मिलते हैं, ठीक है, नागरा स्टाइल टेम्पल्स होते हैं। जो साउथ में देखने को मिलते हैं, अब आप लोग बताएंगे साउथ वाले द्रविडियन स्टाइल्स होते हैं, वेरी वेरी गुड, द्रविडियन बेटा, द्रविडियन, तो द्रविडियन स्टाइल टेम्पल्स जैसे आप लोग देखेंगे साउथ में जितने भी टेम्पल्स होते हैं ना उनके गेट बहुत बड़े होते हैं, राइट, गेट बड़े होते हैं। लेकिन अगर आप नॉर्थ में देखेंगे तो उनमें तो गेट होता ही नहीं है, वहां पर टेम्पल होता है और वो भी पहाड़ की तरह होता है, ऐसे ऐसे करके, ऐसे करके कुछ करके पहाड़ बना हुआ होता है। देखा है ना खजुराहो के टेम्पल, नॉर्थ इंडिया में अगर आप देखेंगे खजुराहो के टेम्पल हो गए, और भी कई सारे टेम्पल्स लोकेटेड हैं। साउथ इंडिया के जैसे फॉर एग्जाम्पल तिरुपति बालाजी का टेम्पल देखिए, अलग ही तरी-, तरीके का गेट होता है। होता ही है ना एक्चुअली में, जो राजा जीतता था तो वो गेट को और बड़ा बना देता था, फिर जीता फिर और बड़ा बना दिया, फिर जीता फिर और बड़ा बना दिया, इवन बाउंड्रीज बना देता था उनके। अगर हम साउथ इंडियन टेम्पल्स के बारे में एक दो प्रॉपर्टीज के बारे में बात करें तो उनमें इवन कुंड काइंड ऑफ भी होता था, लेकिन नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स में इस तरह की नहीं देखने को मिलता है, राइट। तो इनके बारे में भी हमने बताया आपको। Now next one is Khajuraho के टेम्पल ग्रुप के अलग-अलग टाइप्स हैं, ये मैंने कल आपको बताए थे कि वेस्टर्न टेम्पल ग्रुप्स हैं कुछ, कुछ ईस्टर्न टेम्पल ग्रुप्स हैं, कुछ सदर्न टेम्पल्स ग्रुप हैं। अगर वेस्टर्न की बात करें तो I told you about one thing that is Kandariya Mahadev का टेम्पल, चौसठ योगिनी, Vishwanath, Chitragupta, Laxman and Matangeshwar temple, right. ये कल का रिवीजन है, बस इतना याद रखना है, ये कल का रिवीजन है। ईस्टर्न टेम्पल ग्रुप में मैंने पार्श्वनाथ का टेम्पल हो गया, घाटी टेम्पल हो गया, फिर आदिनाथ का टेम्पल हो गया, ये भी हम लोगों ने कल के लेक्चर में पढ़ा था। सदर्न टेम्पल में आप देखेंगे दूल्हा देव का टेम्पल, चतुर्भुज का टेम्पल, ये दोनों के दोनों बहुत ज्यादा फेमस हैं, ये आपको याद रखना है। फिर कंदरिया महादेव के बारे में मैंने थोड़ा सा बताया था आपको। फिर मैंने और भी कई सारी चीजें जैसे चौसठ योगिनी टेम्पल के बारे में बताया था। अच्छा, चौसठ योगिनी टेम्पल की ये खास बात है ना, ये पार्लियामेंट के स्ट्रक्चर जैसा देखने को मिलता है। देख रहे हैं आप लोग, आपके पीछे फोटो भी है, मतलब हमारे पीछे, मेरे पीछे फोटो है, आपके स्क्रीन पर फोटो है, राइट। देखिए आप लोग, तो इस पे क्वेश्चन भी पूछा गया था। अब बात मालूम है क्या है, ये मुरैना में भी देखने को मिलता है इसी नाम से टेम्पल, और ये छतरपुर में भी देखने को मिलता है, राइट, चौसठ योगिनी टेम्पल के नाम से। और इसका जो डिजाइन है ना, वो इंस्पायर्ड है किससे गाइस, पार्लियामेंट से इंस्पायर्ड है, ये हमें याद रखना है। तकरीबन ग्यारह चौसठ योगिनी टेम्पल भारत में देखने को मिलते हैं। कितने गाइस, ग्यारह चौसठ योगिनी टेम्पल भारत में देखने को मिलते हैं, ये आपको याद रखना है। It is situated in the south west of Shiv Sagar lake, right. इसको दूसरे नाम से भी जाना जाता है, that is Ekkatarso Mahadev temple. लिख लीजिए आप लोग, फटाफट लिख लीजिए। चलिए यहां पर आप देख लीजिए, अब जो मुरैना में है शायद ये है वो चौसठ योगिनी टेम्पल का फोटो। खैर आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग मतंगेश्वर टेम्पल के बारे में बात कर लेते हैं। अब देखो मतंगेश्वर टेम्पल कैसे याद रखेंगे। मतंगेश्वर जो टेम्पल है गाइस, ये चंदेल राजाओं के द्वारा बनाया गया और किंग हर्षवर्मन जो थे, हर्षवर्मन इन 1920 एडी जो है वो इस पे कार्य करे थे। अब देखिए अमन नामदेव, जैसे मैं हूं यहां पर अमन जी, राइट। अब मैं काफी ज्यादा हर्षोल्लासित हूं, हैप्पी हूं, <laughs> ठीक है। कब हैप्पी हो जाता हूं, जब मुझे मटन मिलता है, ऐसे करके मजाक कर रहा हूं, राइट, जस्ट जोकिंग मैन। तो ऐसे करके अमन हर्षोल्लासित हो जाते हैं, तो अमन हर्षोल्लासित हो जाते हैं। तो यहां पर आप देखिए मटन, मटन से मतंगेश्वर से मटन हो गया, M A T A N. तो आपको ऑप्शंस में से मार्क करना है, राइट। फिर चंदेल रूलर किंग हर्षवर्धन ने इसको बनवाया था, तो ये भी आप देख सकते हैं। कब बनवाया था, 920 एडी में बनवाया था, ये भी आप देख सकते हैं, राइट। अब मतंगेश्वर टेम्पल हर्षोल्लित, तो इस तरह से हर्षवर्मन, तो यहाँ पे वर्मन में अमन आ जाएगा, अमन, राइट, ये आप याद रखिएगा। Is this very much clear guys, ये आप लोगों को देखने को मिल गया। फिर हम बात करते हैं चित्रगुप्त टेम्पल के बारे में। चित्रगुप्त टेम्पल के बारे में talking about the Chitragupta temple, तो याद रखना है आपको Gandhi made Chitra of India, right, far sighted, मतलब गांधी जी बहुत ज्यादा फार साइटेड थे, ऐसे करके आप याद रखना। अब चित्रगुप्त के बारे में बात करी जाए तो यहां पर अपन लोगों ने गांधी से क्या याद करा है कि जो चंदेल रूलर थे, चंदेल राजा थे, जिसका नाम था गंधदेव, क्या है, गंधदेव। तो गंधदेव जी ने, गंधदेव देव जी ने इसको बनवाया था, राइट। तो ऐसे करके याद रख लो कि गंधदेव ने क्या बनवाया था, चित्रगुप्त का टेंपल, ठीक है। चित्रगुप्त का टेंपल जो है गंधदेव जी ने बनवाया था। आपके सामने बहुत ही प्यारी पिक्चर है, इस पिक्चर को देख के मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको याद हो ही जाएगा, नहीं होगा तो पिक्चर पे आके देखो, गूगल पे सर्च करो, तब भी नहीं याद हो रहा है तो मैं तो कुछ ही बोलूं, मैं तो यही बोलूंगा कि गाड़ी उठाओ और निकल पड़ो <laughs> इस टेम्पल के पास, वहां पर उसको देखो, फिर वहां पे आके नोट्स बनाइए ताकि आपको याद रहे कि हाँ भाई मैं चित्रगुप्त का टेम्पल घूम के आया हूं। क्लियर है? Now we move on to the Vishwanath temple guys. Vishwanath temple की अगर हम लोग बात करें तो ये किसके द्वारा बनवाया गया था? तो ये बनवाया गया था राजा धंगदेव। किसके द्वारा जी? धंगदेव, राज, राजा धंगदेव के द्वारा, याद रखना है आपको, विश्वनाथ टेम्पल बनवाया गया था। अब आप खुद से सोचिए, जो व्यक्ति बेढंगा होगा तो वो विश्व में कुछ कोई भी कार्य कर सकता है क्या? नहीं कर सकता, राइट। तो याद रखना है राजा ढंगदेव के द्वारा विश्वनाथ टेम्पल बनवाया गया था, ये आपको याद रखना है। किसके द्वारा जी? राजा ढंगदेव के द्वारा विश्वनाथ का टेम्पल बनवाया गया था, ये आपको याद रखना है guys, right. Built by Raja Dhangdev Varman in 1002 1003। ये जो टेम्पल जो बना हुआ है ना, ये कौन से स्टाइल में है? तो ये है पंचायतना स्टाइल में, पंचायतना स्टाइल में बना हुआ है, राइट। अब ये किसको डेडिकेटेड है? तो ये लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड है। जब भी मैं आर्ट एंड कल्चर की क्लास लूंगा तो इसको और अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन अभी थोड़ा सा आपको बता देता हूं पंचायतना स्टाइल में क्या होता है। जैसे ये टेम्पल है सेंटर में, राइट, ये आपको देखने को मिल रहा है टेम्पल है। अब टेम्पल के बाहर आप देखेंगे एक, दो, तीन और इस तरह से आपको चार, ये पांच हो गए ना, तो इनको हम बोलेंगे Panchayatana style temples, right. Is this very much clear guys? तो ये हो गया अपना पंचायतना स्टाइल टेम्पल। तो अब हम लोगों ने इसके बारे में भी पढ़ लिया, कौन सा टेम्पल था ये? विश्वनाथ टेम्पल। हिंदी में भी लिखा हुआ है, स्लाइड्स में आपको English as well as Hindi दोनों प्रोवाइड करवाई है मैंने, ताकि आप लोग बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम लोग गाइस, तो स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट वाला टेम्पल के बारे में, that is eastern group of temples. Eastern group के बारे में बात करें तो ईस्टर्न ग्रुप में क्या आता है, क्या आता है बताओ? <laughs> ईस्टर्न मंदिर समूह में सबसे पहला आता है पार्श्वनाथ का टेम्पल। किसका टेम्पल गाइस? पार्श्वनाथ का टेम्पल। यहां पर आप इसका रियल फोटोग्राफ भी देख सकते हैं। और पार्श्वनाथ एक जैन गुरु भी थे, बहुत मतलब आप जानते हैं ना जैनिज्म, राइट, पार्श्वनाथ। तो ऐसे करके याद रखें तो उनको यश की प्राप्ति हुई थी। किसकी प्राप्ति हुई? यश की प्राप्ति हुई। तो इससे कैसे याद रख सकते हैं? तो यहां पर आप याद कर सकते हैं कि ये जो टेम्पल है किसके समय में बनवाया गया था, तो ये बनवाया गया था यशोवर्मन के समय में। किसके समय में? यशोवर्मन के समय में, ये आपको याद रखना है। तो it is a Jain temple built around 950 AD, built during the reign of king Yashovarman. ये जो है पंचायतना स्टाइल में देखने को मिलता है, तो ये भी पंचायतना स्टाइल में है, ये भी हमें याद रखना है बच्चों। कौन से स्टाइल में है ये? पंचायतना स्टाइल में है। क्लियर है, ये भी आपको याद हो गया। फिर हम लोग नेक्स्ट टेंपल की तरफ चलें। अगर आप लोग बोले, देखो थोड़ा सा फास्ट है क्योंकि आपको लग रहा होगा कि अमन सर थोड़ा फास्ट पढ़ा रहे हैं। इसका कारण क्या है, देखो मेरे पास बहुत कम क्लासेस हैं और उन कम क्लास में मेरे को बहुत सारा मेजर पोर्शन कवर करना है, राइट। इसीलिए मैं आप लोगों से दरख्वास्त करूंगा कि प्लीज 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 साथ में ही कुछ कुछ करके नोट्स बनाते जाइए, वन लाइनर फैक्ट्स को बनाते जाइए, वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। Is this very much clear guys? कोई डाउट इसमें? यस, पक्का? कोई डाउट तो नहीं है? मजा आ रहा है? <laughs> देखो ये सीरीज अपने आप में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है, इसलिए मैं आप लोगों से यही सजेस्ट करूंगा, दरख्वास्त करूंगा कि प्लीज़ मजे लेते रहिए। अब हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो टेम्पल है that is Ghatai temple. Ghatai temple, Ghatai temple जो है, in this temple 16 dreams of mother Jain Tirthankar and all देखने को मिली पीछे, ओके ठीक है। तो घटई टेम्पल की बात करी जाए तो in this temple 16 dreams of the mother of Jain Tirthankar Mahavir were depicted, right. तकरीबन जैसे माता जी थी जैन की, जैन सर की, ठीक है, महावीर जैन की बात कर रहे हैं हम लोग, तो इनकी माता को जो भी सपने में आया था, तकरीबन जो भी 16 ड्रीम्स आई थी, ड्रीम्स आई थी, वो सारी की सारी अगर आप देखेंगे तो वो इस टेम्पल के अंतर्गत मतलब ऐसा करके देखने को मिल जाता है। क्लियर है? नेक्स्ट अगर हम बात करें सदर्न ग्रुप में तो दूल्हा देव का टेम्पल, राइट। किसका टेम्पल गाइस? दूल्हा देव का टेम्पल, दूल्हा देव का टेम्पल लिख लीजिए आप लोग। किसका टेम्पल गाइस? दूल्हा, दूल्हा, D U L H A Dev temple, right. तो दूल्हा देव का मंदिर आप देख सकते हैं, यहाँ पे बड़ा ही प्यारा फोटोग्राफ है दूल्हा देव का टेम्पल। यहां पर आप देखेंगे ये जो टेम्पल है ये भी शिवजी को डेडिकेटेड है। शस्त्र मुक्ति शिवलिंग जो है इसके सैंक्टम में, सैंक्टम में मीन्स जो जहां पर ईश्वर बैठे होते हैं वहां पर आपको देखने को मिलेगा। बस इतना आपको याद रखना है। फिर कोई और भी मतलब कई सारे और भी टेम्पल्स हैं जिनमें से आप देखेंगे वैजा मंडल टेम्पल, वीजा मंडल टेम्पल, राइट, बीज मंडल टेम्पल, मैंने वैजा बोल दिया धोखे से, सॉरी फॉर that. तो बीज मंडल टेम्पल हो गए, फिर चतुर्भुज का भी टेम्पल हो गए, तो ये सारे के सारे southern group of temples Khajuraho के अंतर्गत आते हैं। अब देखिए खजुराहो के बारे में बात करें और खजुराहो के डांस फेस्टिवल के बारे में बिल्कुल भी चर्चा ना हो तो ये तो मतलब समझ रहे हो ना, ये तो गलत है, ठीक है। छतरपुर का खजुराहो जो क्षेत्र है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में सबको पता होना चाहिए, राइट। तो यहाँ का खजुराहो जो डांस फेस्टिवल है ना, इसमें इंडिया के जितने भी इंपॉर्टेंट, सारे के सारे इंपॉर्टेंट जो प्लेयर्स, फॉर एग्जांपल जितने भी आर्टिस्ट हैं, आर्टिस्ट हैं खजुराहो टेम्पल पे फेस्टिवल पे एंजॉय करने के लिए, डांस करने के लिए आते हैं। और ये तकरीबन इंटरनेशनल लेवल का होता है, ऐसा वैसा छोटा मोटा फेस्टिवल नहीं होता है। यहाँ पर एयर स्ट्रिप भी मौजूद है, राइट, तो लैंड भी कर सकते हैं आप, <laughs> ठीक है, ये भी याद रखिएगा। तो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है खजुराहो सिंस 1976, ये भी हमें याद रखना है।
ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर हर प्रकार के क्लासिकल डांस भी होते हैं और ये जो डांस फेस्टिवल है हर साल ऑर्गेनाइज कराया जाता है फरवरी और मार्च के महीने में। तो फरवरी और मार्च के महीने में ऑर्गेनाइज कराया जाता है, ये भी हमें याद रखना है। याद रहेगा कि नहीं रहेगा गाइस? ठीक है, चलिए याद रहेगा, right. So dance festival is organised every year by Khajuraho, at Khajuraho by the culture department of Madhya Pradesh government, और ये फेमस है at national and international level also, ये भी हमें याद रखना है। फिर जो कंट्रीब्यूशन है अलाउद्दीन खान की संगीत अकादमी का, कल्चरल कॉम्प्लेक्स भोपाल का, बहुत ही बड़ा मतलब अतुलनीय कम, आ, बोल सकते हैं योगदान है। तो कंट्रीब्यूशन जो देखने को मिलता है वो है अलाउद्दीन खान संगीत अकादमी का, ये हमें याद रखना है, ठीक है। तो इसके बारे में लिखा हुआ है ना, इसके आयोजन में अलाउद्दीन खान संगीत अकादमी एवं संस्कृति परिसर जो भोपाल है उसका योगदान बहुत ही ज्यादा रहता है, ये हमें याद रखना है। अब हम लोग बात करते हैं स्तूप के बारे में, सांची स्तूप के बारे में। आप लोग सांची स्तूप के बारे में काफी कुछ जानते हैं। सांची स्तूप किसने बनवाया था? अशोक ने, राइट? पक्का, डन, श्योर। और भी कोई था जिसने बनवाया था? नहीं था कि नहीं था बताइए। <laughs> ठीक है, तो सांची के बारे में बात करें तो ये बुद्धिस्ट स्तूप है। एक्चुअली होता क्या है ना, यहां पर आप देखेंगे ये जो है ये है तोहरान द्वार, T O H A R A N A D W A R, Toharan द्वार। यहां पर अगर आप देखेंगे ये जो द्वार है, ये जो द्वार है इस पे स्टोरीज हैं, इनको जातका स्टोरीज भी कहा जाता है, जातका स्टोरीज, जातक स्टोरीज भी कहा जाता है। होता क्या है, ये जो जातक स्टोरीज हैं क्या, जातक स्टोरीज हैं क्या, ये हमें याद रखना है। जातक स्टोरीज वो स्टोरीज होती हैं जो कि बुद्ध, या फिर हम बात करें, हाँ जी, बुद्ध जो थे जब ऑलमोस्ट मतलब माँ के पेट में थे तो जो उनकी माँ थी वो कुछ सपने में देखा करती थी, और वो जो सपने में देखा करती थी वही यहाँ पर गूदा हुआ है। तो ये आप याद रखिएगा, सांची का तोहरान द्वार हो गया। फिर इसके अलग-अलग पार्ट हैं, लाइक अलग-अलग पार्ट है, बट उसके बारे में अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे। बस मेजर चीज आप याद रखिए कि स्तूप ऑफ सांची ये जो है मेजर बुद्धिस्ट साइट है जो कि रायसेन जिले मध्य प्रदेश में लोकेटेड है, और ये जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट के आ, उसमें टेबल में कब आई, तो 1989 में, ये आपको याद रखना है। क्लियर है, राइट। अब ये किसने बनवाया था, तो मौर्यन रूलर जो अशोक थे थर्ड सेंचुरी में, उन्होंने बनाया था, ये आपको याद रखना है, अशोक साहब ने, right. Then they were discovered by, अब किसने डिस्कवरी करी थी इसकी, तो 1818 में, 1818 में मेजर थे जिनका नाम था major general Taylor, general, general Taylor, याद रखना है, general T A Y L O R, ये आपको याद रखना है बच्चों। क्लियर है। तो ये सांची के स्तूप के बारे में हम लोगों ने बात करी। अब दो तीन चीज और बता देता हूं आप लोगों से, इवन एमपीपीएससी कभी-कभी बेसिक से क्वेश्चंस पूछ लेती है।
तो आप याद रखिएगा एमपीपीएससी जैसे इस तरह से पूछ ले कि भाई छतरी हो गया, हर्मिका हो गया, राइट, तोहरान द्वार हो गया, ये काय से संबंधित है, तो याद रखना है ये छतरी हो गया। जैसे आप देखेंगे ना सांची का ये स्तूप है, राइट, सांची का स्तूप है। अब देखो स्तूप के अंदर क्या होता है, अस्थियां होती हैं। क्या होती हैं? अस्थियां, फेमस लोगों की अस्थियां होती हैं। भाई आप भी अगर गौतम बुद्ध जैसा काम करेंगे तो उस तरह से अगर आप बुद्धिस्ट हैं, बहुत अच्छा कार्य कर रहे होंगे, तो आपको भी इस तरह से स्तूप के अंदर मतलब रखा जा सकता है। बट आपको याद रखना है कि मोगली, इसमें मोगली पुट्ट टिस्सा या किसी और की भी अस्थियां हैं, खैर उसके बारे में हम चर्चा नहीं करें। यहाँ पर बस आप दो तीन चीज याद रखिए कि जो सबसे ऊपर है, जो सबसे ऊपर है, जैसे मतलब मेरे सिर के ऊपर कुछ होता ना, राइट, तो वो किस तरह से इस तरह से कुछ होता, तो वो क्या हो गई, छतरी, ये छत्तर हो गया। इसको क्या बोलते हैं गाइस, छत्र, C H A double T A R, छतर, राइट। अब ये छतर में एक दो तीन करके, एक दो तीन करके बना हुआ है। अब ये जो तीन है ना, यहां पर आपको जो छतर में देखने को मिलेगा, इसको बुद्धम संगम करके इस तरह से बुद्धम संगम और संग और एक और चीज होती है वो बोला जाता है, मेरे को अभी दिमाग में नहीं आ रहा है, राइट, अगर आपको याद आ रहा हो तो बताइएगा, ठीक है। तो बुद्धम संगम और किसी चीज को और वो बताते हैं, खैर डिपिक्ट करती है। फिर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे आप लोग, तो यहां पर ये जो छतरी के नीचे आपको देखने को मिल रहा है, इसको बोला जाता है हर्मिका, राइट, हर्मिका। और ये जो देखने को मिल रहा है ये क्या हो गया, अंडा, राइट, अंडा, राइट, अंडा, ये आपको देखने को मिल रहा है। फिर जहां पर तुम लोग चढ़ के और बिल्कुल परिक्रमा काइंड ऑफ लगाते हो ना, उसको बोल देते हैं मेधी। क्या बोलते हैं गाइस, मेधी। क्या बोलते हैं गाइस, मेधी, राइट, मेधी। और आखिरी में आप देखेंगे ये जो वॉल है, ये जो वॉल बनी हुई है ना, ये इस तरह से लगता है जैसे लकड़ी की बनी हुई है। वॉल जो है ऐसा लगता है वुडन की बनी हुई है। तो ये जो वुडन वाली जो ब्लू कलर की वॉल दिख रही है, ये क्या हो गया जी, enclosure wall, right, enclosure wall. ये जो गेट देखने को मिल रहा है, ये जो गेट है ये क्या है जी, तोहरान द्वार, तोहरान द्वार, तोहरान द्वार, ये आपको याद रखना है। तो ये आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, राइट। इसके बारे में और भी कई सारी चीजें लिख रखी हैं, बट मैं यही कहूंगा कि जितना मैंने बताया है उतना आप याद रखिए। फिर आप देखेंगे there are three Buddhist stupa in Sanchi, largest which is 365 metres in diameter, 165 metres in height. These stupas have been built in Bharhut style. अब ये जो स्तूप्स बने हुए हैं ना, ये कौन सी स्टाइल में है, भारत स्टाइल, स्टाइल बहुत ही ब्यूटीफुल है ये, मतलब आप लोगों को अगर टाइम मिले तो आप जरूर जाइएगा। Here in the stupa the ashes of two disciples, मैंने लिखा हुआ है ना, महात्मा बुद्धा की तो है सरीपुत्त एंड मोगलायम तिस्सा, ऐसे करके मोगलीपुत्त मोगलायम की यहाँ पर अस्थियां रखी हुई है। बस यही दो तीन पॉइंट्स आपको याद रखना है। ये हिंदी में भी लिखा हुआ है, आप लोग इसको चाहें तो पढ़ सकते हैं विशेषताओं के बारे में, राइट। जातक स्टोरीज क्या होती हैं तो वो मैंने आपको बता ही दिया है कि जो बुद्ध की बुद्ध की महाजयंती जो है ऑर्गेनाइज करी जाती है हर साल, है ना, ये सब बातें हो रखी हैं, कोई खास नहीं है। अब हम बात करते हैं भीमबेटका के बारे में, राइट। चूंकि हम लोग लोकेशंस पे जा रहे हैं तो अब तुम लोग गाड़ी को जो है ना थोड़ा सा टर्न कर लो, किधर की तरफ, भीमबेटका की गुफाओं की तरफ है, ठीक है। मैं भी अभी रिसेंटली गया था, काफी इंजॉयमेंट वाली जगह भी और काफी कुछ सीखने को भी मिलेगा आप लोगों को। देखो भीमबेटका की खास बात क्या है, ये हमें याद रखना है।
भीमबेटका की खास बात क्या है गाइस, यहां पर आप देखेंगे जो भीमबेटका केव्स है ना, these are the pre historic sites, pre historic sites है जो देखने को मिलेंगी रायसेन जिले में। कहां देखने को मिलेंगी गाइस? रायसेन जिले में, that too of the Madhya Pradesh, right. ये आपको याद रखना है गाइस कि Bhimbetka caves these are the pre historic sites, सारी की सारी प्री हिस्टोरिक साइट्स है, मतलब बहुत पहले की बनी हुई है, जो कि रायसेन जिले में देखने को मिलती है। कहां देखने को मिलती है गाइस बताइए? रायसेन जिले में, ठीक है। और ये प्री हिस्टोरिक मीन्स बहुत पुरानी, पूरा पाषाण काल, बहुत पहले की बात हो रही है, तब से लेकर अभी तक यहां पर काफी सारी पेंटिंग्स हैं, वो तब की बनी हुई पेंटिंग्स अभी तक बची हुई हैं, राइट, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है भीमबेटका के बारे में, ये जो पॉइंट मतलब बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। फिर जो केव्स है ना, वो first and most ancient sites देखने को मिलती है, मतलब lifestyles, living habits, oldest primitive man, मतलब आदमी किस तरह से काम करता था, किस तरह से रहता था, ये सारी की सारी चीजें जो है यहाँ पर देखने को मिलती थी भीमबेटका में, ये आपको याद रखना है गाइस, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कंस्ट्रक्शन जो है भीमबेटका का, like it was done, caves were built in the stone age, right, stone age time में देखने को मिलता है। डिस्कवरी किसने करी थी, तो ये आपको याद रखना है, जो व्यक्ति डिस्कवर करा था उसने कंकड़ फेंक के मारा था, ऐसे करके कंकड़ फेंका, हट, ऐसे करके कंकड़ फेंक रहा था, जैसे ही उसने कंकड़ फेंका तो भीमबेटका की केव्स एकदम से उसे दिख गई कि अरे यार ये कहां पर है। तो ये आपको याद रखना है, भीमबेटका की केव्स का पता लगाने में बहुत बड़ा जो योगदान है, राइट, वो व्यक्ति कौन है, जो डिस्कवरर है वो कौन है, श्री विष्णुधर वाकंकर। क्या है जी? विष्णुधर वाकंकर, ये आपको याद रखना है, Vishnudhar Wakankar, V I S H N U D H A R, Wakankar, Wakankar, ये आपको याद रखना है, विष्णुधर वाकंकर याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन बन सकता है। जब हम आजाद हुए थे तो आजादी के जस्ट बाद 1957 से 58 के एडी के आसपास इन्होंने इसके बारे में सर्च करके बताया था, निकाला था कि अरे ये भीमबेटका है। अब आप देखेंगे भीमबेटका की गुफाओं में कुछ इस तरह की बड़ी प्यारी प्यारी सुंदर सुंदर पिक्चर्स देखने को मिलती। मुझे तो ऐसा लगता है वहां पे लोग जो रहते थे पहले प्री हिस्टोरिक टाइम में, वो बड़े टाइम पास करते होंगे, एंजॉय करते होंगे, और उनने कहा कि चलो यार कुछ बना देते हैं, तो फ्री हो बैठे बैठे उन्होंने कहा कि चलो ये लड़ रहे हैं तो हम लोग भी लड़ते हैं, तो हम उस तरीके की पेंटिंग काइंड ऑफ बना देते हैं। और बड़ी बात क्या है ना, तुम लोग अभी पेंटिंग बनाओगे पचास साल सौ साल हो सकता है ना बचे, यहां पर हजारों साल से वो पेंटिंग्स आज भी बेसी की बेसी ही है। That is the main reason, क्या that is the main reason कि भीमबेटका यूनेस्को हेरिटेज लिस्ट में आता है, शुमार है, ठीक है। ये क्लियर है। स्पेशलिटी यहाँ पर लिखी हुई है, तो यहाँ पर आप थोड़ा बहुत पढ़ भी सकते हैं इफ यू वांट, राइट, के कलेक्शन है यहाँ पे रॉक पेंटिंग्स के, और daily life of human is there. तकरीबन 600 से ज़्यादा केव्स यहाँ पर देखने को मिलेंगी, 275 केव्स में आपको रॉक पेंटिंग्स देखने को मिलेंगी, और भी कई सारी नेचुरल कलर्स का इसमें इस्तेमाल करा गया है।
और यहाँ पर आप देखेंगे ये जो देखने को मिलती है भीमबेटका केव्स, ये विंध्याचल माउंटेन्स में देखने को मिलती है। It is situated in the southern end of Vindhyachal mountains. और वर्ल्ड हेरिटेज साइट में ये कब शुमार हुई है, तो 2003 में ये एड ऑन करी गई थी under the world heritage sites. ये आपको याद रखना है। इसमें कोई भी डाउट हो तो बताइए, बताइए, बहुत सारा पढ़ा दिया मैंने, <laughs> ठीक है, बताइए, कोई भी डाउट हो तो बताइए प्लीज। यस, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम लोग गाइस, आगे बढ़ते हैं, मूविंग फॉरवर्ड गाइस। तो अदर फैक्ट्स में देखें तो recently historical sites of Niwari site that is Orchha have also been included in the provisional and the historical city of Gwalior has also been included in the provisional list of UNESCO. ये हमें याद रखना है। These sites have been included by UNESCO under the urban landscape city programme. Clear? तो ये हम लोगों ने जो पढ़ा, अभी हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने काफी सारी टूरिज्म साइट्स के बारे में देखा, ठीक है। अब हम लोग क्या देखेंगे, टूरिज्म, देखो टूरिज्म मंदिर हो गए कुछ, ठीक है, खजुराहो के टेंपल हो गए कुछ, भीमबेटका के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया जिस पे क्वेश्चन आ सकते हैं, कौन सा टेंपल किस व्यक्ति ने डिस्कवरी करी, या फिर हम बोल सकते हैं फाउंडर कौन थे, राइट, उस समय में राजा कौन थे, ये भी हम लोगों ने सारा का सारा कवर करा। देखो मैं आप लोगों से फिर से बोल रहा हूं कि थोड़ा फास्ट हो सकता है, फास्ट हमें रखने को इसलिए भी बोला गया है क्योंकि ये प्रकार से ये क्लासेस जो है ना तकरीबन 5 क्लास में, मतलब तकरीबन 10 घंटे के अंदर, 9 से 10 घंटे में हमें पूरा मतलब मध्य प्रदेश का जो इंपॉर्टेंट आर्ट एंड कल्चर वाला पोर्शन है, इंपॉर्टेंट मध्य प्रदेश की हिस्ट्री वाला पोर्शन है, ये सारा का सारा कवर करना है। आई बात समझ में? इसलिए थोड़ा सा हम लोग फास्ट पेस में पढ़ रहे हैं क्योंकि आप लोग देखिए अब प्रीलिम्स देने वाले हैं। मैं ये जानता हूं कि जितने भी बच्चे हैं यहाँ पर वो कभी ना कभी पढ़ चुके हैं, उनको मेरे को रिवाइज करवाना है। तो आप मेरे ही लेक्चर को अगर तकरीबन 2 से 3 बार एमपीपीएससी के प्रीलिम्स के पहले देख लेंगे तो ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स, ये सारे के सारे फैक्ट्स बहुत आसानी से आपके क्लियर हो जाएंगे। Is this very much clear guys? I hope you enjoyed this. I hope you are enjoying this session. Even I am also enjoying your company. I am also enjoying your company. बहुत मजा आ रहा है मुझे आप लोगों से बात करके और आप लोग सुन रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। क्लियर है? कोई भी डाउट हो तो बताइए। अब देखिए, देखो आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग कुछ टॉम्स के बारे में हम लोग बात करते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे ना टॉम्स, मोसोलियम्स ऑफ मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश के प्रमुख मकबरे। अब आप कहेंगे सर ये मकबरा क्या होता है, मकबरा क्या होता है? भाई तुमने अगर अच्छा काम करा है, ठीक है, चलो अच्छा काम नहीं भी करा है, मैं तो ये चाहता हूं कि भाई आप लोग पढ़ रहे हैं, जीवन में अच्छे ही काम करेंगे। अगर डेथ हो जाती है ना किसी भी व्यक्ति की, ठीक है, अच्छा कार्य करा है, लाइक राजा है, रजवाड़े हैं, कोई पर्टिकुलर कम्युनिटी से हैं जहाँ पे मकबरे बनाए जाते हैं, जैसे मुस्लिम कम्युनिटी में मकबरे बनाए जाते हैं, तो ऐसे कई सारे राजा रहे हैं जो मध्य प्रदेश में राज करे हैं, रूल करे हैं, you know very well, right. तो यहाँ पर आपको टॉम्स देखने को मिलते हैं, राइट, टॉम्स देखने को मिलते हैं, ये अपन को याद रखना है। अब कई सारे अलग-अलग टॉम्स हैं, तो यहाँ पर आपके समक्ष जो है एक टेबल बनी हुई है, इसमें सारे के सारे टॉम्स के बारे में बात करी गई है। इस पे क्वेश्चन आ सकता है, आप लोगों से मैच द करेक्ट भी पूछा जा सकता है, तो match the following kind of questions भी आ सकते हैं।
right, match the following kind of, right. जैसे फॉर एग्जांपल एक तरफ लिख दें पेशवा बाजीराव समाधि और उसके सामने लिख दें मांडू, राइट। एक तरफ लिखें होशंग शाह टॉम, उसके सामने लिख दें भोपाल। तो ये सब जो चीजें हैं ना, हमें थोड़ा सा याद रखना है, क्लियर है। तो पेशवा बाजीराव की जो समाधि है ये आपको देखने को मिलेगी कहां पर गाइस? भोपाल में नहीं, नहीं मिलेगी भाई, याद रखना पेशवा बाजीराव की समाधि जो है वो है खरगोन में, कंफ्यूज नहीं होना है। अब देखिए कई बच्चों को ये याद हो जाता है फर्स्ट टाइम में, लेकिन कई बच्चे जो मेरे जैसे हैं, मतलब सिंपल हैं आप लोग, ठीक है, एकदम से याद नहीं होता है, हार्ड वर्किंग रहते हैं, तो कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स से भी अपन याद कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल देखिए, बाजीराव समाधि, बाजीराव की तलवार, <laughs> तुम लोगों ने देखा है ना पेशवा बाजीराव मूवी में बाजीराव की तलवार, और नहीं मैं पूरा डायलॉग नहीं बोलूंगा भाई, नहीं तो आप लोग मेरे को पकड़ लोगे, रील बना दोगे, ठीक है। तो पेशवा बाजीराव समाधि यहां पर आप देखेंगे तो it is located in Khargone. Khargone, तलवार निकलेगी तो आदमी क्या हो जाएगा, गोन हो जाएगा, गोन, घर से गोन हो जाएगा, समझ रहे। तो पेशवा बाजीराव, बाजीराव याद रखना, बाजीराव सिंघम भी है, है कि नहीं है, बंदूक निकालता है बाजीराव सिंघम, ठीक है। तो ऐसे याद रख लीजिए, पेशवा बाजीराव की जो समाधि है वो है खरगोन में। कहां पर है गाइस? खरगोन में, पहली चीज। फिर आप देखेंगे कुछ specific facts, right, that is it is located at the Raver Khedi on the banks of the Narmada river in Khargone जिला ऑफ मध्य प्रदेश, राइट, खरगोन। फिर हम बात करते हैं, अच्छा ये खरगोन है, इसको निमाड़ भी बोला जाता है। अच्छा ये बताइए वेस्ट निमाड़ है खरगोन या फिर ईस्ट निमाड़ है? जैसे अगर आप एमपी का मैप बनाएंगे ना तो एक है खंडवा और एक हो गया खरगोन। तो जो खरगोन है ना ये वाला, ये आप देखेंगे, देखो ये वाला ईस्टर्न हो गया तो इसको बोलते हैं ईस्टर्न निमाड़, जिसको बोलते हैं खंडवा, राइट। और जो खरगोन है वो वेस्टर्न साइड में है, इसलिए उसको वेस्ट निमाड़ कहा जाता है। ये भी आप याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। खंडवा और खरगोन हो गया, ये आपको याद रखना है। निमाड़ी क्षेत्र में आता है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट आप देखेंगे होशंग शाह का टॉम। अब होशंग शाह बहुत ज्यादा फेमस है और एक क्षेत्र है जिसका नाम है मांडू, <laughs> ठीक है, इंदौर के पास में है, इंदौर से ज्यादा दूर तो नहीं है, तो हो सकता है हम जाएं इंदौर घूमने तो मांडू भी जाएं। कोई चलना चाहेगा तो बता देना आप लोग, राइट, मेरे को मैसेज ड्रॉप कर देना कमेंट बॉक्स में कि हाँ sir I am also ready, so I will also take you, right. तो मांडू हम लोग घूम के आएंगे और मांडू के बहुत सारी चीज़ें जो क्षेत्र हैं उनके बारे में हम लोग डिस्कशन भी करेंगे, because I know every inch of Mandu, अलग अलग लोकेशंस के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो याद रखना है कि जो होशंग शाह का टॉम्ब है वो आपको मांडू में देखने को मिलेगा और ये स्पेसिमेन है पर्सियन आर्ट का, राइट। मार्बल जो है इसकी पर्सियन आर्ट से, कलाबाजी से बिल्कुल मतलब संलिप्त है, ये आपको याद रखना है। फिर आप देखेंगे जो नवाब हुसैन सिद्दीकी जी हैं, ये लोकेटेड है, इनका टॉम्ब कहां पर? भोपाल में, राइट। ये भी मार्बल का बना हुआ है, बहुत ही प्यारे तरह से बना हुआ है। टॉम्ब ऑफ नवाब हुसैन या Hasan Siddiqui, right, located in Bhopal, ये आपको याद रखना है। अगर हम मकबरे और मकबरे के बारे में और भी हम बात करें तो कई सारे और मकबरे हैं, जैसे ग्वालियर, तो तानसेन का मकबरा, तानसेन, तानसेन को तो आप लोग जानते हैं ना, क्या शानदार सिंगर है, सिंगर, ठीक है, ये सिंग करते थे ना तो बिल्कुल बरसात आ जाती थी, इतने तगड़े सिंगर थे ये तानसेन जी, राइट। तो ये आपको याद रखना है, तानसेन जो है, तानसेन जी का टॉम्ब आपको ग्वालियर में देखने को मिलेगा। कहाँ देखने को मिलेगा गाइस? ग्वालियर में देखने को मिलेगा। याद कर लीजिए, रट लीजिए, बिल्कुल दिमाग के प्रिंटर पे चिपका लीजिए, इस पे कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। क्लियर? Now Ghaus Mohammad का टॉम, किसका? Ghaus Mohammad, G H A U S, Ghaus Mohammad का टॉम आपको देखने को मिलेगा ग्वालियर में, ठीक है। तो ऐसे याद रख लो कि तानसेन गाते थे, बिल्कुल झूठे होके नहीं गाते थे, मतलब इस तरह से याद रख लो कि लायर नहीं थे वो, लायर नहीं थे, राइट। फिर दूसरा आप देखेंगे गौस मोहम्मद साहब, तो ये लायर थे। ऐसे करके दो लोग थे, एक थे तानसेन, बढ़िया शुद्धि के साथ गाते थे, लायर नहीं थे, और दूसरे लायर थे गौस मोहम्मद। ऐसे करके कुछ भी करके याद कर लो, ऐसा मत समझ तुम्हारे घर वाले तो नहीं है ना, मतलब कोई कि गौस मोहम्मद सर आप तो हमारे पिताजी का और दादाजी का नाम है, मेरा खुद का नाम है गौस मोहम्मद जी, राइट। तो मेरा खुद का नाम है, तो ऐसे कंफ्यूज मत हो जाना, या मेरे पे मत चढ़ बैठना कि अरे सर लायर कैसे बोल दिया, आप मिले थे क्या गौस मोहम्मद जी से? नहीं भाई हम नहीं मिले, बट गौस मोहम्मद याद रखना है आपको कि गौस मोहम्मद जो है ग्वालियर से संबंधित हैं। Is this very much clear guys? How is your जोश? How is your जोश मैन? बताइए, जहां पर बैठे हैं, यहां से लेक्चर सुन रहा है, हाई सर बोलोगे कि नहीं बोलोगे? तो हाई सर, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट जो मकबरा है उसको देखते हैं। तो दुर्गावती जी की समाधि कहां पर देखने को मिलेगी? तो आपको दुर्गावती जी की जो समाधि है, दुर्गावती की समाधि, समाधि ये जो आपको देखने को मिलेगी ये है बरेला विलेज जबलपुर में। कहां पर जी? वरेला, वरेला विलेज जबलपुर, जबलपुर में, राइट। ये आपको याद रखना है, वरेला विलेज जबलपुर में। और ये फेमस रूलर है कहाँ के जी? गोंडवाना की, ये भी हमें याद रखना है। अगर हम लोग महारानी लक्ष्मीबाई की बात करें समाधि की, तो ये भी ग्वालियर में। तो ग्वालियर बहुत फेमस जगह है, इवन मेरी सिस्टर भी ग्वालियर की है, <laughs> ठीक है। तो ऐसे करके आप याद कर सकते हैं, ग्वालियर फेमस जगह है, समाधि of Maharani Lakshmibai Gwalior. She was the important heroine of nineteen sorry eighteen fifty seven struggle. Even इनके बारे में एक कहावत कही जाती है, लाइक जो ह्यूज रोज थे उन्होंने बोला कि महारानी लक्ष्मीबाई जो थी ना, she was the only man in the whole army. मतलब आप समझ रहे हैं इनका कहने का मतलब क्या है कि भाई वो इतनी ज्यादा पावरफुल लेडी थी जिनके बारे में कहा जाता था खूब लड़े मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी। बुंदेला हरवेल हरबोलों के मुंह से हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़े मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। तो वही वाली बात है। तो आप याद रखिएगा कि इनका जो मकबरा है आपको ग्वालियर में देखने को मिलता है। नेक्स्ट अगर हम समाधि की बात करें तो वो समाधि है सांख्य राज्य सिंधिया जी की, सांख्य राज्य सिंधिया जी की समाधि ऑफ महारानी सांख्य राज्य सिंधिया। तो ये आपको याद रखना है, ये कहां पर है? शिवपुरी में। कहां पर है जी? सांख्य सिंधिया। ये कहां पर है गाइस? ये है शिवपुरी में, शिवपुरी में, शिवपुरी में। ये आपको याद रखना है, शिवपुरी में ये देखने को मिल जाएगी। थोड़ा सा रट लीजिए, संख्या जो है, संख्या जो है, संख्या राज करेंगी, संख्या राज करेंगी कहां पे? शिवपुरी। बस इतना याद रख लो, शिवपुरी में। क्लियर है? फिर ऐसे करके कुछ भी करके आप देखो अवंती बाई की समाधि, तो अमंती, अवंती बाई आप लोग जानते हैं, गढ़मंडला रीजन क्षेत्र के बारे में आपने सुना होगा, मंडला में इनकी समाधि है, ये भी आप याद रखना। तो देख लीजिए लिखा हुआ है, she was the ruler of Garhmandla क्षेत्र, G A R H M A N D L A, right, she was the ruler of Garhmandla क्षेत्र। ये भी अपन को याद रखना है। इसमें कोई कंफ्यूजन है क्या बताइए? कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? पक्का? कोई डाउट तो नहीं है? ठीक है, है ना। फैक्ट्स हैं, फैक्ट्स को थोड़ा सा याद करके रखना है, ठीक है। जब हम लोग अंडरस्टैंडिंग वाली क्लासेस लेंगे ना, तो उसमें मैं कॉन्सेप्ट स्टोरी फॉर्मेट में भी बताता हूँ। लाइक उस टाइम पे मैं डायरेक्टर बन जाता हूँ, निर्देशन करने लगता हूँ पूरा, बिल्कुल ऐसा लगेगा आपको कि सामने सब कुछ घट रहा है। जैसे अभी हम कल की जो क्लास पढ़ने वाले हैं ना, उसमें इंपॉर्टेंट फ्रीडम फाइटर्स के बारे में पढ़ेंगे 1857 के स्ट्रगल के, वो भी मध्य प्रदेश से, और उससे हर बार क्वेश्चन आता है, हर बार क्वेश्चन आता है, राइट। तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, टेंशन ना लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग नेक्स्ट पर्सनैलिटी की ओर, तो वो है Jhalkari Bai. So big round of applause for Jhalkari Bai. तो झलकारी बाई की समाधि आप लोग देखेंगे, ये भी कहां पर है? मंडला में। कहां पर है? मंडला में। कहां पर है बताओ, चुपचाप बताओ, मैं धीरे से सुनूंगा झलकारी बाई के बारे में। तो ये कहां पर लोकेटेड है? ये है मंडला में। कहां पर है? मंडला में। झलकारी बाई की समाधि आपको देखने को मिलेगी मंडला में, ठीक है, याद रहेगा मंडला में। तो she was the ruler of Garh Mandla, companion of Rani Avanti Bai. अब ये अंगरक्षक किसकी थी? तो ये हमें याद रखना है, जो झलकारी बाई थी वो अंगरक्षक थी किसकी गाइस बताइए फटाफट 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 फटाफट। रानी अवंतीबाई की। किसकी थी? रानी अवंतीबाई की। तो ये जो थी अंगरक्षक थी रानी अवंतीबाई की, अंगरक्षक, ये आप याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन बन जाता है। यहां पर जो झलकारी बाई है ये अंगरक्षक अवंतीबाई की है, और गिरधारी बाई जो है ये हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो यहां पर आप देखेंगे झलकारी बाई की जो समाधि है वो मंडला में है, गिरधारी बाई की जो समाधि है वो भी मंडला में बताया जा रहा है। फिर आप देखेंगे अब्दुल्ला खान चंगाल्स की समाधि जो है वो धार टॉम में देखने को मिलती है। कहां पर जी? धार टॉम्ब में देखने को मिलती है, राइट। ये हमें याद रखना है, ये हमें याद रखना है, क्लियर है, ये भी याद हो गया आप लोगों को। Now we move on to the next, that is मकबरे। और मकबरे में आप देखेंगे बैजू बावरा की समाधि। तो जो बैजू बावरा की समाधि है वो लोकेटेड है चंदेरी अशोकनगर में। कहां पर लोकेटेड है गाइस? चंदेरी अशोकनगर में, ये आपको याद रखना है, चंदेरी अशोकनगर में बैजू बावरा की समाधि आपको देखने को मिलेगी। और जो बैजू बावरा थे बहुत ही शानदार म्यूजिशियन थे, क्या थे गाइस? म्यूजिशियन थे। He was the famous musician. और कंटेम्प्रेरी किसके थे जी? अकबर के। किसके जी? अकबर, अकबर के। ये हमें याद रखना है, अकबर साहब के ये कंटेम्प्रेरी भी थे, ये भी हमें याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग तात्या टोपे टॉम्ब के बारे में बात करते हैं। ये जो टॉम्ब है ये शिवपुरी में देखने को मिलता है। कहां पर गाइस? शिवपुरी में देखने को मिलता है तात्या टोपे का टॉम्ब शिवपुरी में। Maharani Lakshmibai cooperation and spoken elder wilder brother जो थे ना, वो थे तात्या टोपे। इन्होंने लक्ष्मीबाई जी को बहुत ज्यादा मतलब सहारा दिया था, ये आपको याद रखना है। इन्होंने काफी ज्यादा कॉपरेट करा था लक्ष्मीबाई जी के, ठीक है। और लक्ष्मीबाई जब लड़ रही थी तब इनका बहुत ज्यादा सहारा था, तो ये भी आप याद रखना है। Tatya Tope is associated with Rani Lakshmibai, ये हमें याद रखना है। फिर मुमताज महल के टॉम्ब के बारे में बात करें तो ये आपको देखने को मिलेगा बुरहानपुर में। कहां देखने को मिलेगा? बुरहानपुर में। Later it was moved to Agra fort. तो मुमताज महल आप लोग जानते हैं, मुमताज महल राइट, जिनके <laughs> जिनके ऊपर शाहजहां ने पूरा का पूरा इमारत बना दी, मस्त वाला पैलेस बना दिया आगरा, है कि नहीं है? आगरा में क्या है? ताजमहल, राइट। तो ये आप याद रखना है कि फिर बाद में इनको बुरहानपुर से आगरा फोर्ट में लेकर गया गया जाया गया। फिर दौलत खान लोधी का टॉम जो है वो भी बुरहानपुर में है, राइट। गंजेड़ियों की नगरी किसको कहा जाता है ये बताओ तुम लोग। <laughs> गंजेड़ियों की नगरी कहा जाता है किसी को, कौन सा शहर है बताइए, कौन सा शहर है जिसको गंजेड़ियों की नगरी कहा जाता है? याद है? नहीं है याद? मैं बताऊं क्या? कमेंट बॉक्स में तुम ही लोग बताइए, आप ही लोग बताइए, बताइए, ठीक है। तो ये आप लोगों को क्लियर हो गया। तो यहां पर हम लोगों ने क्या करा, यहां पर सारी की सारी समाधि भी खत्म कर ली हमने 15 से 20 मिनट में। जो जो इंपॉर्टेंट समाधि थी इन पे क्वेश्चंस आ जाते हैं, एमसीक्यूज पूछ लिए जाते हैं, एमसीक्यूज में भी चूज द करेक्ट ऑप्शन करके पूछ लिया जाता है, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, it's very important, it's very important, right. Now we move on to the palace of Madhya Pradesh. सारे के सारे बड़े बड़े पैलेस के बारे में बात करते हैं। पैलेस का मतलब क्या होता है गाइस? पैलेस का मतलब होता है महल। क्या होता है गाइस? महल। किले के बारे में बात नहीं कर रहे, महल, महल के बारे में बात कर रहे हैं। तो देखेंगे आप लोग अलग अलग प्रकार के, जैसे महल आपको ग्वालियर में भी देखने को मिल जाएंगे, ग्वालियर फोर्ट के अंदर भी महल है, फिर ओरछा फोर्ट में भी देखने को मिलेंगे। फिर आप देखेंगे जहानुमा पैलेस जो होटल है वो भी एक प्रकार का पैलेस ही है इस तरह से। फिर गुजरी महल हो गया, फिर आप देखेंगे जहांगीर महल हो गया। जहांगीर महल कहाँ पर है? ये उड़ीसा में देखने को मिलता है। कहाँ पर देखने को मिलता है? उड़ीसा में। उड़ीसा, उड़ीसा जो बोलना है वो बोल सकते हैं आप लोग, क्लियर है। नेक्स्ट आप देखेंगे शिवविलास पैलेस हो गया। इसके अलावा कई सारे और भी पैलेस हैं, जिनमें से जयविलास पैलेस हो गया, लाल बाग का पैलेस हो गया, फिर उषा किरण पैलेस हो गया, जहाज महल हो गया मांडू में, मांडू में जहाज महल हो गया। देन आप देखेंगे बाज बहादुर का पैलेस हो गया। ये सारे के सारे पैलेस हैं, राइट। रजवाड़ा हो गया आपके इंदौर में, हिंडोला महल हो गया ये आपके मांडू में, गौहर महल हो गया, कमलापति पैलेस हो गया अपने भोपाल में, कोसक महल हो गया। तो इस तरह से कई सारे पैलेस हैं। आप कहेंगे सर क्या टेबल ही बताओगे या फिर याद भी करवाओगे? तो टेंशन ना लो, जब तक अमन नामदेव है तब तक आपको सब कुछ याद करवाया जाएगा, ठीक है। तो ये है आपके समक्ष मध्य प्रदेश का बड़ा प्यारा सा मैप, हार्टलैंड ऑफ इंडिया, राइट। प्यारा मध्य प्रदेश हमारा। यहाँ पर आप देखेंगे अलग अलग क्षेत्र में, जैसे हम बात करें एक एक करके, एक एक करके, बस ध्यान से सुनना। अब अपना मैप उठाओ, पहले तो मैप उठाओ जब तक मैं पानी पी रहा हूँ। उठाओ यार, जिन्होंने नहीं उठाया कॉपी भी उठाइए आप लोग, बताइए उठा लिया? पेन उठा लो, पेन उठा लिया, बढ़िया, समझदार हो आप लोग तो, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं अलग अलग क्षेत्र में, जैसे हम लोग ऊपर से चालू करते हैं, we talk from starting, right. सबसे ऊपर अपन चलें तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा ग्वालियर। क्या देखने को मिल रहा है? ग्वालियर, राइट, ग्वालियर। ग्वालियर में आपको देखने को मिलेगा दो तीन पैलेस, जिनमें से एक है विक्रम पैलेस। विक्रम पैलेस क्या है? पैलेस, विक्रम पैलेस हो गया। दूसरा है मोती महल, मोती महल। तीसरा है Jaivilas palace, right, Jaivilas palace हो गया। तो इस तरह से आपको पैलेस देखने को मिलते हैं। इवन गुजरी महल जो बोला जाता है, गुजरी महल, गुजरी महल। तो ये जो आपको देखने को मिल रहा है ये है सारा का सारा कहां पर गाइस? ग्वालियर में। ये हमें याद रखना है, ये कहां पर लोकेटेड है? ग्वालियर में, ये अपन को याद रखना है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, दतिया में बात करें, दतिया में कौन सा पैलेस है गाइस? तो दतिया में आपको देखने को मिलेगा कौन सा पैलेस, सब लोग बताएंगे, थोड़ा सा तेज बोलो। दतिया में कौन सा है? सतखंडा का महल। तो दतिया में सतखंडा क्या है जी? Satkhanda, S A T K H A N D A. बस इसलिए मैंने साथ में लिख दिया ताकि आप लोग भी मैप में लिखते जा रहे हैं। सतखंडा कहां पर है जी? दतिया में। सत्य बोलना, सत्य बोलना, तो दांत तोड़ दिए जाएंगे, ऐसे करके याद कर सकते हो। दतिया, दांत ना टूटे इसलिए सत्य बोलना है, तो सतखंडा, नहीं तो खंड खंड कर दिया जाएगा तुमको, <laughs> ठीक है, ऐसे करके याद कर सकते हो। Now we move on to the next one, that is Orchha. बच्चों ओरछा, तो ओरछा में दो तीन महल हैं, जिनमें से एक है जहांगीर महल। कौन सा है गाइस, जल्दी बताओ मेरे को। Jehangir, J E H A N G I R, Jehangir महल हो गया पहला। दूसरा क्या हो गया? शीश महल। कौन सा है जी? शीश महल, S H double E S H महल। शीश महल मतलब कांच का बना हुआ महल है। फिर आप देखेंगे राज मंदिर पैलेस। क्या है गाइस? राज मंदिर पैलेस, राज मंदिर पैलेस, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा सुंदर महल भी कहां पर देखने को मिलेगा आपको? ओरछा में, सुंदर महल, सुंदर, राइट। इसके अलावा जहांगीर पैलेस तो मैंने आपको बता ही दिया है, काफी ज्यादा फेमस है जहांगीर पैलेस, ये आप याद रख लीजिएगा please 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 please, humble request है, लिखिएगा जरूर। जो इस पे मैं थोड़ा सा एफर्ट देता हूं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एटलीस्ट इतने फैक्ट्स तो आपको याद होना ही होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़े अब हम लोग, next we move on to the Panna. तो पन्ना में आपको देखने को मिलेगा राजा अमन महल। पन्ना की तमन्ना है हीरा, मुझे मिल जाए तो मिल गया मेरे को हीरा, देखो अमन पैलेस, <laughs> ठीक है, पन्ना। तो पन्ना में आप लोग देख लेंगे, पन्ना पन्ना में आपको देखने को मिलेगा क्या गाइस? राजा अमन पैलेस। तो राजा अमन, राजा अमन पैलेस, ये आप याद रखना है। राजा अमन पैलेस जो है पन्ना में आपको देखने को मिलेगा। पन्ना की तमन्ना है हीरा, तुम लोगों को भी मिल जाए या मेरे को मिल गया है तो, तो ये आप याद रख लीजिएगा। पन्ना हो गया, राजा अमन पैलेस, इस तरह से। फिर हम बात करें रायसेन, ये मैप ही बहुत उल्टा पुल्टा बना हुआ है। रायसेन वैसे यहाँ पर आता है, रायसेन ये छोटे में सेंटर में, राइट। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा क्या? बादल पैलेस। कौन सा पैलेस बताओ जरा मेरे साथ बोलो। बादल, क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड पढ़ा है तुम लोगों ने? सीरस क्लाउड पढ़ा है? कई सारे क्लाउड्स के टाइप्स होते हैं। कौन कौन से क्लाउड्स होते हैं? क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड, क्यूमुलस क्लाउड, और कौन कौन से? स्ट्रेटोस क्लाउड, और कौन कौन से हैं बताओ ना, बताओ बताओ, ठीक है, याद आ गया ना? तो उस पर भी क्वेश्चन बन जाता है, राइट। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि जो मध्य प्रदेश में रायसेन जिला है, यहां पर आपको बादल महल देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? बादल, राइट, बादल। कौन सा महल गाइस बताओ यार, तेज चिल्ला के बताइए आप लोग। बादल महल, B A D A L, Badal Mahal. फिर हम बात करते हैं दूसरा जो महल है वो है इत्रदार। इत्रदार, I T R A D double A R, Itradar Mahal, Itradar Mahal हो गया, राइट, याद रखिएगा। फिर इसके अलावा एक और है, वो है रोहित महल। रोहित महल, ये हमें याद रखना है, रोहित महल, ये हमें याद रखना है बच्चों। तो यहां पर आप रायसेन में देख लीजिए, रायसेन में बादल महल हो गया, इत्रदार महल हो गया और रोहित महल हो गया। कौन कौन से महल हो गए? बादल महल, इत्रदार महल और रोहित महल। ये आपको याद रखना है, बिल्कुल भूलने की जरूरत नहीं है, सब कुछ रट लोगे, मैं गारंटी दे रहा हूं। अगर आप इस तरह से बार बार मैप बनाएंगे, इस तरह से जैसे मैं लिख रहा हूं इस तरह से अगर आप लिखेंगे तो आपको सब कुछ याद हो ही जाएगा। फिर आप देखेंगे थोड़ा सा और नीचे चलो, जबलपुर के बारे में बात करते हैं। जबलपुर बहुत ही फेमस क्षेत्र है और हमारे बड़े परम मित्र हैं प्रखर सर <laughs> ऐसे तो वो जबलपुर के रहने वाले हैं, राइट। तो जबलपुर की बात करी जाए तो जबलपुर में आपको देखने को मिलेगा मदन महल। कौन सा महल गाइस? मदन महल। थोड़ा सा ऊपर है जबलपुर, ये नक्शे के बेसिस पर मत जाओ, बस बेसिक सी टाइमलाइन काइंड ऑफ बनी हुई है यहाँ पर। तो ये मदन महल आपको देखने को मिलेगा जबलपुर में। क्या? मदन महल, मदन महल, ये आपको याद रखना है, ये आपको जबलपुर में देखने को मिलेगा मदन महल। क्लियर है? ये भी याद हो गया। I hope this also, मतलब ये भी आपको सब कुछ याद होता चला जा रहा है। Now we move on to the next one guys, जैसे मंडला के बारे में बात करते हैं। अब मंडला में क्या देखने को मिलेगा? मोती महल। मंडला में क्या है गाइस? मोती मोती महल, मोती महल ये आप याद रखिएगा, ये कहां पर है? मंडला में है। मोती महल कहां पर है बच्चों? मंडला में देखने को मिलेगा मोती महल। कहां पर देखने को मिलेगा? मंडला में मोती महल, राइट। ये आपको याद हो गया, this is also clear to you, right. चलिए, तो मंडला का मोती महल भी हो गया। फिर हम बात करते हैं भोपाल। <laughs> बड़ा प्यारा भोपाल। अब इन्होंने थोड़ा सा गड़बड़ बना दिया है। भोपाल जो है ना, ये रायसेन के पास में है भोपाल, राइट, और ये रायसेन हो गया, राइट। तो इस तरह से भोपाल है। अब भोपाल में कई सारी चीजें हैं, जैसे आप लोगों ने सुना भी होगा सदर मंजिल। यहां पे लिख देता हूं मैं सदर मंजिल, एस ए डी आर मंजिल, सदर मंजिल, ये हो गया। दूसरा आप देखेंगे ताजमहल। <laughs> ये ताजमहल भोपाल में भी है और आगरा में भी है। तो अगर पूछा है इंडिया में दूसरा ताजमहल कहाँ पर है, तो वो आपको भोपाल में देखने को मिल जाएगा। वैसा ताजमहल नहीं है जैसा आगरा में है, बट वहाँ पर एक बिल्डिंग बनी हुई है, पैलेस बना हुआ है, तो उसका नाम ही ताजमहल है, तो भोपाल में लोकेटेड है, ये भी याद रखिएगा। तो ताजमहल हम लोगों ने देख लिया भोपाल में। फिर हम आगे बढ़ते हैं, now we talk about the Sadar Manzil also. फिर गौहर महल भी आपको देखने को मिलेगा, G A U H A R, Gauhar Mahal, ये भी आपको कहाँ देखने को मिलेगा? भोपाल में। कहाँ देखने को मिलेगा? भोपाल में। ये आप याद रखिएगा, गौहर महल जो है देखने को मिलेगा भोपाल में। इसके अलावा अगर हम देखें तो उज्जैन में काली देह पैलेस देखने को मिलेगा। उज्जैन में काली देह पैलेस देखने को मिलेगा उज्जैन में। तो महाकाल की नगरी है, बोलो महाकाल की जय, राइट। तो उज्जैन में क्या देखने को मिलेगा जी? याद रखना है काली देह, काली देह पैलेस, काली देह पैलेस, राइट, काली देह पैलेस, ये आपको याद रखना है। फिर हम लोग चलते हैं राजा भोज की नगरी में, और वो है धार में। कहां पर है जी? धार में। तो धार में आपको देखने को मिलेगी राजा भोज की नगरी, और धार में काफी सारी चीजें लोकेटेड हैं। और धार में क्या-क्या है तो मैं यहां पर थोड़ा अलग से लिख देता हूं, अलग कलर का पेन ले लेता हूं बगल वाले से और लिखने की कोशिश करता हूं। देख लीजिए कौन सा कलर ले लें, आप लोग बताइए ना थोड़ा सा, आप लोग भी नहीं बताते। एक तो ग्रीन नहीं लेता हूं मैं, रेड भी नहीं लेता हूं, पिंक ले लेता हूं, ठीक है, पिंक, ओके राइट। तो यहां पर आप देखेंगे धार में, धार में, तो धार में कई सारे पैलेसेस हैं, ये धर के देता है इसलिए इसका नाम धार है, राइट। माही यहीं से निकलती है, माही करके नदी है। अब धर के किस में दिया जाता है, तो सबसे पहले आप याद रखना धर के दिया जाता है खरबूजे में। खरबूजा मेरे घर में जब टूटता नहीं है तो उसमें धर के दिया जाता है, तो याद रखना है धर, तो धार से याद रखना है यहाँ पे खरबूजा महल, K H A R B double O J A, खरबूजा महल। फिर आप देखेंगे हिंडोला महल, हिंडोला, हिंडोला रे हिंडोला, राइट, मंडोले मेरा तंडोले, इस तरह से हिंडोला, राइट, हिंडोला महल देखने को मिल गया।
फिर आप देखेंगे जहाज महल। अच्छा आपको मालूम है धार में क्या लोकेटेड है? धार में वही क्षेत्र हो गया, राइट। यहाँ पर आपको जहाज महल धार, धार के पास में ये मांडू है, मांडू वहीं पर है, लोकेटेड है। तो हिंडोला हो गया, फिर दाई का महल हो गया, जहाज महल हो गया, ये सब वहीं पर आपको देखने को मिल जाएगा धार मांडू में, राइट। तो ये आपको याद रखना है, धार मांडू में ही है, मांडू धार में है, इस तरह से बोल सकते हैं। तो ये मैंने आप लोगों के सामने गूद के सारे के सारे महल लिख दिए हैं। मैं आप लोगों से दरख्वास्त करता हूं कि प्लीज कुछ मत करिए, बस एक छोटा सा कार्य करिए, वो ये है कि इसको, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लीजिए स्क्रीनशॉट, और लिखना हो तो लिख भी लीजिए। बताइए कोई डाउट इसमें? हम्म, चलिए सो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। यहां पर ये क्लियर हो चुका है आपको सारी की सारी चीजें। Now we move on to the next one guys. तो नेक्स्ट वन है, एक एक करके थोड़ा थोड़ा पढ़ लेते हैं। जैसे गुजरी महल है। अब ये गुजरी महल जो है आपको देखने को मिलेगा ग्वालियर में। कहां देखने को मिलेगा गाइस? ग्वालियर में। ग्वालियर में देखने को मिलेगा गुजरी महल। किसके द्वारा बनवाया गया था गुजरी महल? तो राजा मान सिंह के द्वारा। राजा मान सिंह के द्वारा जो है गुजरी महल बनवाया गया था। ये भी हमें याद रखना है, राजा मान सिंह के द्वारा जो है गुजरी महल बनवाया गया था। In the memory of his beloved wife that is Mrignayani. किसके याद में? तो मृगनयनी के याद में। मृग नयनी रे, मृगनयनी। अच्छा कौन थी मृगनयनी? तो ये वाइफ थी, राइट। कौन थी गाइस? वाइफ थी। तो यहां पर आप देख सकते हैं, आपके समक्ष मैं लेकर गया हूं <laughs> गुजरी महल में, राइट। गुजरी महल कहां पर लोकेटेड है? तो ग्वालियर में लोकेटेड है, ये भी हम लोगों ने देख लिया। कहां पर प्रस्तुत करता है ये अपना नृत्य? तो ये ग्वालियर में प्रस्तुत करता है, दैट्स ऑल, ठीक है। मजाक में बोल रहा हूँ, कोई नृत्य नहीं करता है, गुजरी महल है, ठीक है। यहाँ पे आके आप गर्मी में चले आओगे और नृत्य प्रस्तुत करोगे तो गुजर जाओगे, ठीक है। इसलिए ध्यान रखना है, नृत्य करवाना है तो किससे करवाना है? मृगनयन से, तो मृग के नयन से, तो मृगनयनी, ये आपको याद रखना है। इसको मृगनयनी महल भी कहा जाता है। कहाँ पर लोकेटेड है? तो ग्वालियर में है। बिल्कुल झूठ नहीं बोल रहा हूँ, सत्य बोल रहा हूँ। गर्मी इतनी तेज पड़ती है, मैं खुद गया था, बिल्कुल तप के मेरी हालत खराब हो रखी थी, इसलिए मेरे को लू लग गई थी, इसलिए मुझे याद है। तो इसलिए आप लोग भी मत जाइएगा, नहीं तो गुजर जाएंगे। ठंड में जाओ, मस्त एंजॉय करो, अभी मत जाना, अभी mppsc की तैयारी करो। नेक्स्ट जो देखें आप लोग, Moti Mahal, right. Talking about the Moti Mahal, ये कहां पर है गाइस? ये भी ग्वालियर में देखने को मिलती है। मोती महल ग्वालियर, राइट। मोती, असली मोती ग्वालियर में। आप देखिए कितने सारे लोगों की समाधियां हैं ग्वालियर में, कितने सारे। अच्छा बताइए, कमेंट बॉक्स में लिखिए कौन कौन से लोग हैं जिनकी समाधि आपको ग्वालियर में देखने को मिलती है, बताइए जरा। Please try to give answer to this question man.
कौन कौन से हैं? थोड़ा तेज बोलो, तेज बोलो, ठीक है, याद आ रहा है? ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे Moti Mahal is located in Gwalior. किसके द्वारा बिल्ड करा गया है? तो दौलत राव सिंधिया जी के द्वारा, जो 1825 है उसमें ये बिल्ड करा गया था। On the lines of Poona palace ये बनाया गया था। This palace was the legislative assembly which was या who is building of central India before November 1956। ये हमें याद रखना है। ये फोटो भी देखने को मिल रहा है। बिल्ड करा गया किसके द्वारा? दौलत राव सिंधिया जी के द्वारा इन 19 या 1825 on the lines of Poona palace, right. Daulat Rao Scindia, ये हमें याद रखना है। In the lines of Poona palace, ये हमें याद रखना है मोती महल के बारे में। फिर हम आगे बढ़ते हैं जयविलास पैलेस। जयविलास पैलेस जो है it is located in Gwalior. कहां पर जी? ग्वालियर में। ये जो पैलेस है किस स्टाइल में बना हुआ है? तो ये बना हुआ है इटालियन स्टाइल में। कौन से स्टाइल में गाइस? इटालियन स्टाइल में। ये रेसिडेंस है किसका जी? सिंधिया डायनेस्टी का। ये भी आपसे पूछा जा सकता है किसका रेसिडेंस है? सिंधिया डायनेस्टी का। अभी ये एज यूजुअल मतलब एक ऐसे म्यूजियम इस पे काम करा जा रहा है। और जो आर्किटेक्ट था ना इसका, तो वो कौन थे? माइकल फिलोस। जो मेन आर्किटेक्ट थे ना, उनका नाम क्या था? माइकल फिलोस। बस इतना अपन को याद रखना है। फैक्चुअल क्वेश्चंस बहुत ज्यादा आता है एमपीपीएससी में, इसलिए मैं आप लोगों से यही सजेस्ट करूंगा, यही सजेशन लूंगा और दरख्वास्त करूंगा कि गाइस प्लीज फैक्चुअल क्वेश्चन पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। फैक्चुअल क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं। MPPSC is famous for asking factual questions. अगर आप बिहार पीएससी का पेपर देखेंगे, इवन यूपीपीएससी का पेपर देखेंगे, और यूपीएससी तो बिल्कुल मतलब छोड़ ही दो, <laughs> ठीक है, यूपीएससी अपने आप में एक अलग आत्मा है, ठीक है, जिसको पकड़ना बड़ा मुश्किल होता चला जा रहा है जिस तरह से वो क्वेश्चंस पूछ रहा है। बट एमपी में आज भी जो ट्रेंड है वो फैक्चुअल क्वेश्चंस का बहुत ज़्यादा है। स्टेट लेवल पे जो क्वेश्चंस बनते हैं, तकरीबन अगर हम देखें 100 क्वेश्चन में से 31 टू 35 क्वेश्चंस, 30 तो तकरीबन 30 क्वेश्चंस तो एमपी के आते ही आते हैं। इसलिए mp gk पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। mp gk काफ़ी बड़ा पोर्शन है, काफ़ी बड़ा सेगमेंट है, इस पे क्वेश्चंस बन जाते हैं। मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि जितना हो सकता है क्वेश्चंस लगाइए, क्वेश्चन लगाते रहेंगे, प्रैक्टिस बनी रहेगी, प्रैक्टिस बनी रहेगी, आप लोग अच्छे तरीके से चमत्कार कर सकते हैं। वो वाला चमत्कार नहीं जो तुम समझ रहे हो, <laughs> ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। नेक्स्ट वन इज खरबूजा महल। तो खरबूजा महल जो है ये आपको देखने को मिल रहा है धार में, ऐसे देख रहे हो ना, खरबूजा की तरह बना हुआ है ये जो गुंबद है, राइट, ये डोम है, खरबूजे की तरह दिख रहा है, राइट। तो ऐसे देख लीजिए आप इसको, खरबूजा जो महल है वो है धार में। कहां पर है? धार में, located in fort of Dhar. Marathas got this fort renovated. In this fort Anandibai gave birth to what? Peshwa Bajirao two. ये आप देख सकते हैं ना, बाजीराव टू। तो आनंदीबाई ने <coughs> यहाँ पे बर्थ दिया था पेशवा बाजीराव टू को। तो ये लिखा हुआ है धार के किले में एक प्रमुख महल स्थित है। मराठों ने इस किले का मतलब बिल्कुल बोल सकते हैं जीर्णोद्धार करवाया। इस किले में आनंदीबाई ने पेशवा बाजीराव दो को जन्म दिया था। फिर हम बात करते हैं अमन के बारे में, तो अमन का ये जो महल है इसको हम दूसरे नाम से भी जानते हैं, that is Ajaigarh fort. This palace in Ajaigarh fort was built by Ajay Pal in eighteenth century. कब? अमन पाल, अजय पाल के द्वारा यह बनाया गया था, अजय पाल, राइट। क्या नाम है? अमन महल, अमन महल, राइट। अभी मैं यहीं पर जाऊंगा, रात को सोने के लिए यहीं जाता हूँ, फिर भूत आ जाते हैं और उठा के मुझे <laughs> भगा देते हैं, कहते हैं अमन जा, सुबह सुबह यूपीपीएससी की करंट अफेयर की क्लास ले ले बेटा, जा बेटा जा, इस तरह से मेरे से बोलते हैं, भगा देते हैं। तो अमन महल याद रख लेना, अजय भगाता है, अजय भगाता है, तो अजयगढ़ फोर्ट याद रखिएगा आप लोग, है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट स्लाइड जो है आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर असरफी महल देखने को मिलता है। यहाँ पर अगर आप ये सोच के आए कि असरफियां मिल जाएंगी तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है बाबू, ठीक है। तो आपको याद रखना है छोटू क्या कि असरफी जो महल है ये मांडू में देखने को मिलता है, मांडू, मांडू धार, राइट, मांडू, राइट। अब ये किसके द्वारा बनवाया गया था असरफी महल, तो ये आपको देखने को मिलेगा होसंग शाह के द्वारा, H O S H A N G, Shah के द्वारा बनवाया गया था। क्या जी? मांडू का महल, असरफी महल, ये आपको याद रखना है, मांडू का असरफी महल, ठीक है। First level, later the credit for giving it a complex look is given to whom, तो महमूद खिलजी को फिर बाद में इस पे और ज्यादा मतलब खूबसूरती बढ़ाने का कार्य दिया गया था। तो ये आपको याद रखना है, this one is Asarfi Mahal located in Mandu, ठीक है, क्या मांडू, राइट। असरफी महल किसने बनवाया था, फटाफट बताइए मेरे साथ, बोलिए मेरे साथ, किसने बनवाया था? होसंग शाह ने इसको बनवाया था। यहां पर उनकी समाधि भी है होसंग शाह की। Now we move on to the next one, यही हिंदी में लिख रखा है तो ये आप पढ़ सकते हैं हिंदी में क्या लिखा हुआ है यहाँ पर कि मांडू किले में स्थित असरफी महल है। प्रथम स्तर पर होसंग शाह ने इसको बनवाया था, बाद में इसे पूर्ण रूप देने का श्रेय जो है ना महमूद खिलजी को दिया जाता है। अब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जो असरफी महल था पहले तो ये होसंग शाह ने बनवाया था, होसंग शाह, राइट, लेकिन बाद में इसको पूरी तरीके से कंप्लीट करने में जो बहुत बड़ा रोल है वो किसका था, महमूद खिलजी। ये हमें याद रखना है। बाद में किसको दिया गया, तो महमूद खिलजी को दिया गया। तो ये महल अफगान कला में देखने को मिलता है, बस इतना ही अपन को याद रखना है। फिर हम बात करते हैं रानी रूपमती का पैलेस, बहुत इंपॉर्टेंट है रानी रूपमती का पैलेस। रानी रूपमती का पैलेस किसके द्वारा बनवाया गया था, तो बाज बहादुर जी के द्वारा जो है ये बनवाया गया था, बाज बहादुर। तो बाज बहादुर रानी रूपमती की कहानियां भी बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हैं, ठीक है। रानी रूपमती पैलेस इसलिए बनवाया था क्योंकि रूपमती जी जो हिंदू रानी थी, इनका ये मन था कि मैं नर्मदा देवी को देखना चाहती हूँ, उनकी पूजा करना चाहती हूँ, तो इसीलिए बाज बहादुर ने कहा ठीक है आप टेंशन मत लो, हम आपके लिए एक महल बनवा देते हैं जिसका नाम है रानी रूपमती महल। और वहां से रानी रूपमती खुद जो थी वो नर्मदा के दर्शन करा करती थी, दर्शन करा करती थी। ये आपको याद रखना है, नर्मदा के दर्शन करने के लिए ये आपको देखने को मिलेगा और ये मांडू में लोकेटेड है, रानी रूपमती महल, राइट, ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग नेक्स्ट जो महल है, यहाँ पर बहुत ही प्यारा लेजर शो, लाइट शो होता है जिसका नाम है हिंडोला महल। क्या नाम है गाइस? हिंडोला महल। हिंडोला महल के बारे में हम लोग बात करें, हिंडोला, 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 राइट। हिंडोला के बारे में बात करें तो ये भी मांडू में स्थित है, मांडू में स्थित है। This palace was built during the reign of Hoshang Shah. Shah, Hoshang Shah के रेन में ये भी देखने को मिलता है। इसको हिंडोला महल इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसका स्ट्रक्चर कुछ हिंडोला जैसा है। ऐसे करके देख रहे हो आप लोग, जैसे मैं हिल रहा हूँ, हिंडोला, ब्रेक डांस हो गया पूरा का पूरा हिंडोला, तो ये हिंडोला कर रहा है, राइट। तो इस तरह से याद रखिएगा हिंडोला। और यहाँ पर लाइट शो भी होता है, बड़ा प्यारा लाइट शो होता है। जब भी आप जाएं तो लाइट शो में यही दरख्वास्त करूंगा कि आप लोग जरूर देखिएगा। इस तरह से इसका आर्किटेक्ट जो है, आर्किटेक्चर जो है वो थोड़ा सा हिंडोला जैसा है, इसलिए इसका हिंडोला नाम है। तो मैंने दो तीन चीज़ आपको बता दिया है। तो होशंग शाह ने बनवाया था, राइट, दौरान बनाया गया था। तो इसमें तकरीबन सत्ताईस, वो सेवेंटी सेवन, सत्तर इंच की, अ, आसपास तकरीबन झुकी हुई दीवारें हैं, इसलिए इसको हिंडोला कहा जाता है। फिर हम देखते हैं लाल बाग महल के बारे में। लाल बाग महल जो है इंदौर में देखने को मिलेगा आपको, इंदौर में सिचुएटेड है लाल बाग महल। कहाँ पर है गाइस? इंदौर में। अच्छा, कौन से रिवर के किनारे ये देखने को मिलेगा? तो खान रिवर, खान रिवर। स्वच्छ भारत में भाई इंदौर ने छठी बार देख रहे हो परफॉर्मेंस दी है, फाड़ के परफॉर्मेंस दे रखी है इंदौर ने। स्वच्छ भारत में नंबर वन पर है इंदौर, राइट। क्यों नंबर वन पर है? इसका सबसे बड़ा कारण यही है कि इंदौर में जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा जागरूक हैं, उनमें अवेयरनेस इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि वो खुद ही गंदा नहीं करते। और आप समझते हैं कि अवेयरनेस एक ऐसी चीज़ है जिस पर अगर कार्य करा जाए तो व्यक्ति कहाँ से कहाँ पहुँच सकता है, इवन देश भी बहुत आगे बढ़ सकता है। तो स्वच्छ भारत में इंदौर का बहुत बड़ा नाम है और ये वहीं पर लोकेटेड है, खान रिवर के किनारे, जो आपको देखने को मिल रहा है लाल बाग महल। कहां पर गाइस? लाल बाग महल। ये जो पैलेस है ये मास्टरपीस है आर्किटेक्चर का of the Holkar dynasty. Palace जो है किसके द्वारा बनवाया गया था? शिवाजी राव। लिख लीजिए आप लोग, शिवाजी राव होलकर, शिवाजी राव होलकर। <laughs> होलकर वाली बात नहीं हो रही, तुम कहोगे sir Holkar, Shivaji Rao, S H I V A J I R A O, Holkar, Holkar, Shivaji Rao Holkar, ये हमें याद रखना है। फिर हम आगे बढ़ते हैं गाइस, जहाज महल के बारे में बात करते हैं। किसके बारे में? जहाज, जहाज, जहाज। ये जो महल है ये भी मांडू में स्थित है और इसके बारे में दो तीन चीज आप समझ लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आर्ट एंड कल्चर का पार्ट है mp history में। जहाज महल इस तरह से दिखता है, जब पानी भरा होता है ना, ऐसा लगता है कि एक बड़ा सा जहाज तैर रहा है।
इसका स्ट्रक्चर ही कुछ इस तरह से, बहुत खूबसूरत लोकेशन है, बहुत ही प्यारी लोकेशन है। जहाज महल आप देखेंगे तो it is located in Mandu, right. Beautiful building है जो कि बिल्ड करी गई in the shape of ship between two points. तो दो पॉइंट्स, इसके सामने भी एक बड़ा सा तालाब है, इसके पीछे भी एक तालाब है, इसलिए ऐसा दिखता है जैसे कि ये जहाज है, राइट। इसलिए ऐसे करके जहाज की तरह ये चलता है, दिखता हुआ है, तो इसलिए इसको जहाज महल नाम से बनाया गया। This palace was probably built by whom? Ghiyasuddin Khilji. ये जो महल है जहाज, G H I A S Uddin Khilji, ये हमें याद रखना है, गियासुद्दीन खिलजी जो थे मेन इसके रूलर थे, right. Probably built by whom? Ghiyasuddin Khilji, ये हमें याद रखना है जहाज महल। तो मांडू में स्थित जहाज महल दो तालाबों के बीच देखने को मिलता है। अच्छा, तालाबों के नाम क्या है, तो ये भी आपको याद रखना है। टू पॉइंट्स जिनका नाम है कपूर, एक का नाम है कपूर तालाब, कपूर तालाब, और दूसरे का नाम है मुंज तालाब, मुंज तालाब, राइट। ये आपको दो तीन चीजें याद रखनी है, मुंज तालाब एंड कपूर तालाब, दोनों के दोनों तालाब बहुत फेमस हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका बड़ा प्यारा फोटो है, जरूर जाइएगा, फोटो खिंचवाइएगा, बहुत प्यारा आता है। मैं भी अपने मम्मी पापा के साथ गया था, मस्त चिल करने, मम्मी पापा के ही साथ जा सकता हूँ, अकेला हूँ, समझ रहे हो ना, बेरोजगार हूँ, अकेला हूँ, ठीक है, तो याद रखना आप लोग। Now we talk about the Naukhanda Mahal. Naukhanda Mahal, Naukhanda Mahal के बारे में बात करते हैं तो it is also located, it is located in Chanderi. Chanderi में साड़ियां भी बहुत फेमस है, इस पे क्वेश्चन पूछा गया है। आमिर खान आए थे, एक मूवी बना रहे थे, तब उन्होंने चंदेरी में मतलब मूवी शूट करा था, तब उन्होंने साड़ी वाड़ी खरीदी, तो उसके बाद से काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गया, जीआई टैग भी आई थिंक सो, राइट। तो लोकेटेड इन चंदेरी नौखंडा महल, तो नौ खंड है यहाँ पर, N A U K H N, मेरे साथ लिख लिया करो नौखंडा महल, राइट। ये कहाँ पर है गाइस? चंदेरी में, चंदेरी में, right. Palace was built by the Pratihara king Kirtipal. किसके द्वारा? देखो कीर्ति, जिसमें कीर्ति होगी ना, कीर्तिपाल, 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 राइट। प्रतिहार जो राजा थे उनका नाम था कीर्तिपाल इन इलेवेंथ सेंचुरी। ये जो पैलेस है उस टाइम पे उनके द्वारा बनवाया गया था। नौखंडा महल लिखा हुआ है, चंदेरी में स्थित है। यह महल का जो निर्माण है ग्यारहवीं शताब्दी में प्रतिहार जो राजा थे कीर्तिपाल, उन्होंने करवाया था। फिर हम बात करते हैं सतखंडा महल के बारे में, तो इसको बीर महल के नाम से भी जाना जाता है। और ये कहाँ पर सिचुएटेड है? तो ये दतिया में सिचुएटेड है, दतिया में सिचुएटेड है। कहाँ पर गाइस? ये दतिया में सिचुएटेड है। कहाँ पर बताओ जरा, दतिया में, दतिया में, दतिया में, दतिया में, दतिया में, दतिया में सिचुएटेड है क्या? बीर महल। क्लियर है, बीर महल। अच्छा, ये किसके द्वारा बनवाया गया था? तो जो बीर सिंह जुदेव करके राजा थे, किंग थे, वीर सिंह जुदेव, वीर सिंह जुदेव करके जो राजा थे उन्होंने इसको बनवाया था। This palace is a palace of seven stories, इसलिए इसको सतखंडा महल कहा जाता है। देखो सात खंड में बना हुआ है, एक खंड नहीं है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, गाना ही हो गया तो तुम लोग सात तक याद रख लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात, बस सात सात सतखंडा महल, ठीक है। सतखंडा महल याद रखिएगा आप लोग, ये दतिया में लोकेटेड है और इस तरह से आप इसका फोटोग्राफ भी देख सकते हैं, सात खंड में ही है। अगर तुमको दिख रहा है तो जूम करो थोड़ा सा मेरे को साइड में हटा के, राइट, और याद कर लो, ठीक है। सतखंडा महल क्लियर है, देख पा रहे हैं आप लोग सतखंडा महल बहुत ही प्यारे तरह से देखने को मिल रहा है। फिर आप देखेंगे शीश महल, ये जो है ओरछा में देखने को मिलेगा। शीश महल कांच का बना हुआ है। इवन इंदौर में भी एक शीश मंदिर है, जैनों का बहुत प्यारा मंदिर है, राइट, मिरर टेम्पल बोलते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे ओरछा में शीश महल लोकेटेड है मध्य प्रदेश में। और ये भी सत्रह सौ छह में, 1706 में जो राजा थे जिनका नाम था महाराजा उद्देश्य सिंह, लिख लीजिए आप लोग किसके द्वारा बनवाया गया था, राजा उद्देश्य सिंह के द्वारा बनवाया गया था, राजा उद्देश्य सिंह के द्वारा बनवाया गया था, ये आपको याद रखना है। तो Sheesh Mahal is located in Orchha, Madhya Pradesh, built in the year 1706 by Maharaj Uddeshya Singh. Sheesh Mahal was actually built as a rest house, ये जो बनाया गया था ऐसा रेस्ट हाउस बनाया गया था, रेस्ट हाउस बनाया गया था, ये आपको याद रखना है। Actually built as a rest house, it was named Sheesh Mahal because of the various coloured glass in the palace. तो इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे बहुत सारे कलर्ड ग्लास हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल कलर्ड ग्लास देखने को मिल जाएंगे। ये फोटोग्राफ आप देख सकते हैं। तो शीश महल मध्य प्रदेश के ओरछा में स्थित है, ये आपको याद रखना है। किसके द्वारा बनवाया गया? तो उद्देश्य सिंह के द्वारा, उद्देश्य सिंह के द्वारा, उद्देश्य सिंह के द्वारा ये बनवाया गया था। क्लियर हो गया? कोई डाउट हो तो बताइए। देखो बहुत सारे हैं यार, मतलब आप समझ रहे हो, mp history अगर पढ़ाने बैठे ना तो वो सौ घंटे में भी खत्म नहीं हो पाएगी, लेकिन फैक्ट्स इतने सारे हैं और मेरे पास टारगेट बहुत सारा है, तो इसलिए मैं आप लोगों को थोड़ा सा थोड़ा फास्ट भी पढ़ा रहा हूँ, कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ कि जितना हो सके आप लोग कवर कर लें बहुत आसानी से, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। Apart from Mandla, apart from Mandla, Moti Mahal is also located in Gwalior, Burhanpur and Bhopal. ये क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि भाई मोती महल और कहां कहां पर है। तो मंडला के अलावा, मंडला के अलावा, मंडला के अलावा ग्वालियर में, उसके अलावा आप देखेंगे बुरहानपुर में, बुरहानपुर में और भोपाल में, राइट, भोपाल में भी आप देखेंगे मोती महल लोकेटेड है। Apart from Orchha, apart from Orchha Sheesh Mahal जरूरी नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ ओरछा में ही है। तो शीश महल जो है ये आपसे पूछा जा सकता है, शीश महल ये कहां कहां पर और है, तो शीश महल आपको देखने को मिलेगा ओरछा के अलावा, ओरछा के अलावा आपको शीश महल देखने को मिलेगा नीमच, नीमच हो गया, और दूसरी जो क्षेत्र है वो है टीकमगढ़, और तीसरी जो जगह है वो है धार, राइट। तो इस तरह से आप देखेंगे ओरछा, नीमच और टीकमगढ़, राइट, और धार आपको देखने को मिलेगा शीश महल। इस तरह से हमें रट लेना है। मैंने क्या बताया, देखो मोती महल जो है मंडला के अलावा ग्वालियर, बुरहानपुर और भोपाल में देखने को मिलेगा, राइट, तीन जगहों पे देखने को मिलेगा। मंडला के अलावा मोती महल जो है लोकेटेड है ग्वालियर, बुरहानपुर और भोपाल में। फिर अगर हम बात करें शीश महल की तो ये ओरछा के अलावा नीमच, टीकमगढ़ और धार में देखने को मिलेगा। ये हमें याद रखना है। Is this very much clear guys? If you have any doubt please tell me. If you have any doubt, any doubt means any doubt, right. काफी सारा करंट अफेयर, करंट नहीं बोलेंगे, काफी सारा जीएस वाला पोर्शन है, इस पे क्वेश्चंस काफी ज्यादा बनते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सुपर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से ये एक आता है, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं केव्स के बारे में, ठीक है। Shall we talk about the caves of Madhya Pradesh. सारी की सारी गुफाओं के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। आप कहेंगे सर ये गुफा होती क्या है? देखो पत्थरों के बीच में पहले क्या होते थे आपके जैसे आरसीसी के जो कंक्रीट जंगल्स हम लोग बना रखे हैं ना बहुत सारे, मैं भी उसका मतलब भागीदार हूँ, हमारे भी काफ़ी सारे मकान हैं, आपके भी काफ़ी सारे मकान हैं। तो पहले मकान नहीं हुआ करते थे, तो जो पुरा पाषाण काल में जो लोग रहा करते थे वो क्या करते थे, अपने आप को सर्दी गर्मी या जिससे भी बचाना है, जानवरों से बचाना है, तो वो पत्थरों को ही इस तरह से कटिंग वटिंग कर देते थे और कटिंग कर करके कर करके वो गुफा बना देते थे। क्या बना देते थे गाइस? गुफा बना देते थे और उस गुफाओं में रहा करते थे। अब ऐसी कई सारी गुफाएं हैं, कई सारी, बहुत सारी गुफाएं आपको देखने को मिलेंगी मध्य प्रदेश में। क्वेश्चन कैसे बनते हैं? तो क्वेश्चन वही मैच द करेक्ट, राइट, सही या गलत, ठीक है। डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाएंगे, फैक्चुअल क्वेश्चंस कि भाई ये गुफा कहाँ पर है, मृगनयनी की गुफाएं कहाँ पर है, मृगेंद्रनाथ की गुफाएं कहाँ पर है, बाघ केव्स कहाँ पर है, राइट, बाघ केव्स में काय के इंस्क्रिप्शंस मिलते हैं, एरन इंस्क्रिप्शंस कहाँ पर लोकेटेड है। मतलब इस तरह से आप देखेंगे ना बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, राइट। तो याद रखना है आप लोगों को क्वेश्चंस किस तरह के पूछे जा रहे हैं, ये तो मैंने आपको बता दिया। जैसे for example they ask questions on different topics. जैसे ग्वालियर है, अब ग्वालियर में कौन कौन सी गुफाएं, तो ग्वालियर की बात करें बच्चों, talking about the Gwalior, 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 Gwalior. तो ग्वालियर की बात करें तो ग्वालियर में लोकेटेड है विलोवा केव्स। क्या है ग्वालियर में? ग्वालियर में विलोवा केव्स, ऐसे करके लिख लो तुम लोग, मेरे साथ लिख लो, Gwalior Villowa, B I double L O W A, Villowa की गुफाएं, ठीक है, विलोवा की गुफाएं, बिल्लोवा की गुफाएं, <laughs> बिल्लोवा की गुफाएं, विलोवा की गुफाएं ग्वालियर में लोकेटेड है। याद रखना किसकी गुफाएं? विलोवा की गुफाएं ग्वालियर में लोकेटेड है। फिर आपसे पूछा जा सकता है विदिशा की गुफाएं, वो सॉरी विदिशा, तो विदिशा जो है, विदिशा, विदिशा क्षेत्र जानते हो ना, रायसेन के पास में है। तो विदिशा की बात करें हम लोग तो विदिशा में उदयगिरी केव्स है। क्या है? उदयगिरी केव्स, उदयगिरी केव्स, राइट। तो आपको देखने को मिलेगा विदिशा में कौन सी गुफाएं हैं? उदयगिरी केव्स। कौन सी है जी बताओ जरा, थोड़ा तेज बोलो, चिल्लाओ जरा, तेज बोलो जरा। तो कौन सी है गाइस बताओ फटाफट। तो आंसर है उदयगिरी केव्स। क्या है? Udayagiri caves. Then next Singrauli की बात करें तो सिंगरौली में आपको देखने को मिलेगा मारा केव्स। क्या देखने को मिलेगा? मारा केव्स, राइट। सिंगरौली में क्या है? मारा केव्स, मारा केव्स, ठीक है, ठीक है। जब मेरी एनर्जी डाउन होने लगती है तो मैं चिल्लाने लगता हूँ, आप लोग भी सोना मत, ठीक है। तो मारा रे मारा रे मारा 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 केव्स, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, मारा केव्स आपको सिंगरौली में देखने को मिलेगा, सिंगरौली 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 सिंगरौली, ठीक है, सिंगरौली में मारा केव्स। अगर गुफाओं में जाओगे सिंगरौली की, वहां पर तो कोयले ही कोयले हैं, तो मरेगा ही आदमी, तो ऐसे करके याद रख लो मारा केव्स, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन देखें तो अनूपपुर की बात करिए है, अनूपपुर। अब अनूपपुर में कौन सी केव्स हैं बताओ जरा, तेज बोलो फिर से मेरे साथ बोलो, कौन सी है? सिलहारा केव्स, सिलहारा केव्स। क्या है गाइस? सिलहारा केव्स। क्या है गाइस? सिलहारा केव्स। तो ये आपको याद रखना है बच्चों, Silhara caves is located in Anuppur. कहां पर guys? Silhara caves is located in Anuppur. ये आपको याद रखना है, Silhara caves is located in Anuppur, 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 ठीक है, याद हो गया। फिर आप देखें रायसेन, रायसेन हमारा प्यारा रायसेन, तो रायसेन में बात करें तो आपको देखने को मिलेगा भीमबेटका की गुफाएं और मृगेंद्रनाथ की गुफाएं। किस किस की जी? भीमबेटका। तो भीमबेटका मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी पढ़ाया है, और मृगेंद्रनाथ की गुफाएं भी आपको रायसेन में देखने को मिलेगी, मृगेंद्रनाथ की गुफाएं, ठीक है, मृगेंद्रनाथ की गुफाएं, ठीक है, ये भी याद हो गया। फिर आप देखें होशंगाबाद, देखो होश में अगर नहीं रहोगे ना तो आदमखोर कोई भी आंसर आदमी होगा ना तो वो तुम्हें उठा के ले जाएगा, <laughs> वो ले जाएगा। होशंगाबाद नर्मदापुरम, याद रखना नर्मदापुरम वाले लोगों, तुम लोग होश में रहा करो, होश में नहीं रहोगे तो कोई भी उठा के ले आएगा, समझ रहे हो ना। तो वही वाली बात है। तो यहाँ पर आदमगढ़ केव्स इंपॉर्टेंट है, आदम, Adamgarh caves, right. Pandav caves क्या है? पांडव, पांडव केव्स, राइट। तो पांडव आ जाएंगे तुमको उठा के ले आएंगे आदमखोर की तरह, राइट। ऐसे मतलब वो कोई नहीं है, बस याद करवा रहा हूँ, कोई नहीं उठा के ले आएगा, टेंशन मत लो, मैं हूं ना, <laughs> मैं बैठा हुआ हूँ, तो याद रख लेना आप लोग। यहाँ पर होशंगाबाद की बात कर रहे हैं, तो होशंगाबाद में दो केव्स है, पहली है आदमगढ़ केव्स और दूसरी है पांडव केव्स। क्या क्या है बताइए जरा, पहली कौन कौन सी है? पहली है आदमगढ़ केव्स और दूसरी क्या है? पांडव केव्स। याद रहेगा आप लोगों को, चाय पियेंगे आप लोग।
हम्म, अच्छी है चाय, नहीं ये तो कॉफी है, ठीक है, चाय का बोला था मैंने, पैसे नहीं दूंगा मैं इसको, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं आदमगढ़ और पांडव केव्स के बारे में बात हो गई। फिर आप देखिए खंडवा की बात करें तो खंडवा में आपको शंकराचार्य की गुफाएं देखने को मिलेंगी। शंकरा, शंकराचार्य, राइट, रट लो, रट लो। खंडवा में, खंडवा के बगल में खरगोन भी है, लेकिन हमें याद रखना है खंडवा, क्या खंडवा, क्या खंडवा, राइट। तो खंडवा में शंकराचार्य की गुफाएं हैं, खंडवा में शंकराचार्य की गुफाएं हैं। यहां पर काजल रानी की भी गुफाएं देखने को मिलती हैं, काजल रानी की गुफाएं भी देखने को मिलती हैं। खंडवा में शंकराचार्य की गुफाएं हैं और काजल रानी की गुफाएं, ये भी देख लो आप लोग, रट लो, दो तीन बार और पढ़ो, याद हो ही जाएगा, क्लियर है। फिर आप देखें धार में चलते हैं तो धार में आपको मिलेगी बाघ केव्स, बाघ केव्स, बाघ केव्स हो गई, Lohani caves, Lohani caves, Lohani caves, right, ये आपको याद रखना है। तो धार में बाघ एवं लोहानी केव्स जो है आपको देखने को मिल जाएगा। फिर हम बात करते हैं सीहोर, क्या सीहोर क्षेत्र में, तो सीहोर की बात करें, सीहोर भाई, सीहोर, सीहोर की बात करें हम लोग तो सीहोर में आपको देखने को मिलेगा सारू मारू की केव्स। बच्चों सारू मारू की केव्स क्या है गाइस? सारू मारू की केव्स, सारू मारू की केव्स, सारू मारू की केव्स, सारू मारू की केव्स। तो ये आपको देखने को मिलेगा सीहोर में। अच्छा आपको मालूम है सीहोर से कौन सी नदी निकलती है? If you have any, any knowledge of this बताइए यार, सीहोर से कौन सी नदी निकलती है बताइए। मैं बताऊं क्या, बोलना मत किसी से भी। पार्वती कहां से निकलती है? अच्छा ये बता दो, पार्वती रिवर की बात कर रहा हूं, नहीं तुम कहो कि सर वो हमारे घर के सामने रहती थी, आपको कैसे पता चल गया पार्वती कहाँ से निकलती है, किसके घर में आती है? तो अपने घर से निकलेगी, अपने घर में आएगी। But the point what I am explaining is that कि सीहोर में एक केव से जिसका नाम है सारू मारू की केव्स, याद रखना है, क्वेश्चन बन सकते हैं, भूलना मत। फिर हम बात करेंगे उज्जैन में, और उज्जैन में मेरा एक दोस्त था असीम, उसका नाम है असीम, राइट। तो वो जो बंदा था <laughs> क्या करता था, वो गुफाओं में आता था, मतलब वहां पे माल माल फूकने के लिए ऐसे करके, ऐसे ही रटवा रहा हूं तो मैं याद करवा रहा हूं। तो भरथरी केव्स जो है वो है कहां पर? उज्जैन में। भरथरी की गुफाएं आपको उज्जैन में देखने को मिल जाएंगी, राइट। तो आप लोग याद रखिएगा भरथरी की गुफाएं कहां पर है? उज्जैन में है। देखो इसलिए एक एक करके याद करवाने की कोशिश कर रहा हूं क्योंकि यहां से क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। जितना हो सके मैप बनाओ, मैप बना के जो जो मैं पॉइंट्स बता रहा हूं पॉइंटर्स आप रट लीजिए, लिख लीजिए कॉपी में, एक बार नहीं दो बार नहीं कई बार लिखिए, आप लोगों के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। आप जब एग्जाम देंगे ना आप खुद बताएंगे, मैं नहीं बताऊंगा कि मैंने क्या पढ़ाया, आप खुद बताएंगे अमन सर आपकी क्लास में से देखिए ये क्वेश्चन बना, ये क्वेश्चन बना, ये क्वेश्चन बना, क्योंकि आपने सारी चीजें कवर करवाई। तो जितनी भी फैक्चुअल डिटेल्स इंपॉर्टेंट हैं प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से, ये मैं आपके समक्ष लेकर आया हूँ। इवन संडे को हम एक लाइव क्लास भी रखेंगे जिसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड है वो हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। कोई डाउट तो नहीं है?
कोई गिला शिकवा? पक्का? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हम लोग मंदसौर के बारे में बात करते हैं। तो मंदसौर में आपको देखने को मिलेगा धर्म राजेश्वर केव्स के बारे में। क्या, किसके बारे में? धर्म राजेश्वर केव्स के बारे में। मंदसौर याद रखिएगा, धर्म राजेश्वर केव्स के बारे में आपको मंदसौर में देखने को मिलेगा। तो यहां पर आप देख लीजिए गाइस कि ग्वालियर में बिलोवा की गुफाएं हैं, फिर विदिशा में उदयगिरी की केव्स हैं, सिंगरौली में मारा की केव्स हैं, अनूपपुर में सिलहारा की केव्स हैं, रायसेन में भीमबेटका की केव्स हैं, मृगेंद्रनाथ की केव्स हैं, होशंगाबाद में आदमगढ़ की और पांडव केव्स देखने को मिल जाएंगी, खंडवा में आपको शंकराचार्य की केव्स देखने को मिल जाएंगी, इवन काजल रानी की केव्स भी आपको खंडवा में देखने को मिल जाएगी। फिर सीहोर की बात करें तो यहाँ पर सारू मारू की केव्स देखने को मिल जाएंगी, धार में लोहानी केव्स देखने को मिल जाएंगी, बाघ केव्स देखने को मिल जाएंगी, उज्जैन में भ्रथारी की गुफाएं देखने को मिल जाएंगी, मंदसौर में धर्मराजेश्वर की गुफाएं देखने को मिल जाएंगी। इस तरह से आप सारी की सारी केव्स को रट सकते हैं खटाखट, याद रहेगा पक्का। आगे बढ़े अब हम लोग। Now we move on to the caves of Madhya Pradesh. एक एक करके थोड़ा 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 हम लोग इनके बारे में पढ़ लेते हैं। तो आप देखिए जो मृगेंद्रनाथ की गुफाएं हैं ये कहां पर है? रायसेन में है। काय से रिलेटेड है? जैनिज्म से रिलेटेड है। जैनिज्म से रिलेटेड है मृगेंद्रनाथ की गुफाएं, ये हमें याद रखना है, जैनिज्म से रिलेटेड है। कब डिस्कवर हुई थी? 2009 में। 2009 में इसकी डिस्कवरी हुई थी। Situated near Patni village of Raisen जिला। फिर हम बात करें उदयगिरी केव्स के बारे में जो कि विदिशा में देखने को मिलती हैं। ये किसके द्वारा, किस डायनेस्टी के द्वारा बनाई गई थी? तो ये गुप्त डायनेस्टी के द्वारा बनाई गई थी Udayagiri caves. These are the examples of wonderful building art of the Gupta dynasty. कब बनाई गई थी? फोर्थ एंड फिफ्थ शताब्दी में, सेंचुरी में ये बनाई गई थी। Which are twentieth in number, जो एक से लेकर बीस तक की ये गुफाएं हैं। These are related to what? You know what? Jainism. And cave number five जो है it is related to Varaha अवतार। तो ये पूछा जा चुका है आपके पीएससी में कि वराह अवतार की केव्स कहां पर लोकेटेड है, तो ये आपको देखने को मिलेगा उदयगिरी केव्स विदिशा में। कहां देखने को मिलेगा? उदयगिरी केव्स विदिशा में। कहां देखने को मिलेगा बच्चों? उदयगिरी केव्स विदिशा में। ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, उदयगिरी की गुफाएं तो पढ़ लिया है, अब हम बात करें भीमबेटका की गुफाओं के बारे में। तो ये मैंने आपको पहले भी बता दिया, प्री हिस्टोरिक एज के बारे में पढ़ा था ना, पूरा पाषाण काल के बारे में। तो यहां पर जो केव्स है ना, these are surrounded by mountains. अब ये कौन से माउंटेन्स पे लोकेटेड है ये भी पूछा जा सकता है, ज्योग्राफी का काइंड ऑफ क्वेश्चन है। तो ये विंध्य माउंटेन पर्वत श्रृंखलाएं जो है वहां पर ये देखने को मिल जाएगी इन दी रायसेन डिस्ट्रिक्ट। ये जो है ओल्डेस्ट केव है मध्य प्रदेश की, वंडरफुल एग्जाम्पल है पैलियोलिथिक कल्चर का। इन केव्स की ये खास बात है कि यहाँ पर पेंटिंग्स बनी हुई है। और मैंने आपको एक चीज और बताई थी कि कंकड़ फेंक फेंक के मारा था और कंकड़ या फेंक रहा था वो, तो मतलब एक डांस हो गया ये स्लो मोशन में, <laughs> कंकड़ फेंक के जब मार रहे थे तो कंकड़ जब फेंका तो इनको पता चला कि अरे वहां पे तो भीम की बेटी है, भीम बेटका, भीम की बैठक है, <laughs> भीम बेटका, ऐसे करके याद रख लो। तो वाकंकर साहब, इस पे भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, विष्णु वाकंकर जी जो थे उसके डिस्कवरर थे। It has been declared of national importance, caves of international national importance in 1990 and UNESCO World Heritage Site in July 2003। ये हमें याद रखना है भीमबेटका के बारे में। फिर हम लोग बात करते हैं धार की गुफाओं के बारे में, बाघ केव्स। धार में जो है बाघ केव्स लोकेटेड है और it is on the major river that is Baghani river. कौन सी रिवर? बाघनी रिवर। तो बाघिन रिवर में ये आपको देखने को मिल जाएगा, B A G H A N I R I V E R, near what? Dhar, near Dhar, right, Dhar districts. Caves are assessed by the artistic frescoes. तो यहां पर जो पेंटिंग्स मिलती है ना खटाखट, ऐसे fresco painting, right, fresco paintings मतलब एक बड़ी बड़ी पेंटिंग्स काइंड ऑफ होती हैं, ठीक है। तो फ्रेस्को पेंटिंग्स आपको देखने को मिलेगा। जो भी ये पेंटिंग्स हैं, these paintings we are made between fourth and seventh centuries. ये हमें याद रखना है, चौथी और सातवीं शताब्दी में, चौथी से लेकर सातवीं शताब्दी में ये देखने को मिलती हैं। They are also called the life of Buddhist, life of Buddhist paintings. They are also called the life of Buddhist paintings. ये हमें याद रखना है। तो ये मैंने आप लोगों को क्लियर करवा दिया। Is this very much clear और नॉट? बताओ बच्चों, is this very much clear और नॉट? पक्का याद हो गया। फिर हम बात करें बाघ की गुफाओं के बारे में, और भी कुछ इंफॉर्मेशन दे रखी है इन्होंने कि तकरीबन नौ केव्स हैं, Buddhist idols have been found here which the locals believe to be the five Pandavas, out of which four have been destroyed in cave number two. Cave number four को रंग मंडल भी या रंग महल भी कहा जाता है। फिर उज्जैन में आप देखेंगे ना, मैंने अपने दोस्त के बारे में बताया था, तो वो भरतरी की गुफाओं में आता है। इस तरह से भरतरी की गुफाएं हैं। यहाँ पर भी काफ़ी सारी कलरफुल पेंटिंग्स हैं, कई सारी केव्स हैं, तकरीबन नौ के करीब यहाँ पे आपको केव्स देखने को मिलेगा। These caves dynasties in the were built by the king of the Parmar dynasty. मतलब यहाँ पे थोड़ा सा याद रखना है आपको, परमार डायनेस्टी के राजा थे, परमार डायनेस्टी, ठीक है, परमार डायनेस्टी के राजा, तो उन्होंने इसको बनवाया था। फिर भरतरी की गुफाएं भी हो गई। अब हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं आर्कियोलॉजिकल साइट के बारे में, ठीक है। आर्कियोलॉजिकल साइट्स होती क्या है? आर्कियोलॉजिकल साइट्स याद रखिएगा, आ, जैसे किसी इंसान ने कुछ डिस्कवरी करी, for example discovery is not like कि कुछ खोज करी, it's all about कि उन्होंने कुछ बनाया, जैसे फॉर एग्जाम्पल ताजमहल बनाया, राइट। तो ताजमहल एक यूनिक प्रपोजिशन बन गया, राइट। इसकी खुद खुद अपने आप में खास बात है, लाइक फॉर एग्जाम्पल सांची हो गया। तो इस तरह से काफी सारी साइट्स हैं। तो archaeological site is an instance of past human behaviour और activity where humans conducted some activity and left evidence of it behind. इंसान जो है कोई ना कोई एक्टिविटी कंडक्ट करा और एविडेंस जो भी बचे हुए हैं वो छोड़ देता है पीछे। तो आप देखेंगे जैसे आदमगढ़, ये सब तो मैंने बता ही दिया है, हाँ, यहाँ पर छोटी मोटी चीजें ये सब छोड़ दो आप लोग। हाँ देखो दो तीन चीजें और हम देख लेते हैं। आर्कियोलॉजी में हम लोगों को कई सारी चीजें देखने को मिली, जैसे आदमगढ़ क्षेत्र देखने को मिलता है, तो it is situated on the river Narmada near Hoshangabad. जो अर्लीस्ट एविडेंस है जानवर के, एनिमल हस्बेंड्री के, वो यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं in the subcontinent region from here only. फिर आप देखेंगे large number of palaeolithic tools, जैसे फॉर एग्जांपल पॉटरी हो गया, फ्रेगमेंट्स हो गए, राइट, बोन्स हो गए, they are found from here and later even glass pieces, bangles, ये भी हमें यहां पर देखने को मिलते हैं। Excavation was done here under the guidance of R D Joshi, right. तो ये जो हम बात कर रहे हैं ना आदमगढ़ होशंगाबाद की, नर्मदापुरम की, तो यहां पर जो एक्सकेवेशन करा गया है तो दो लोगों के द्वारा, एक थे जोशी और एक थे खरे साहब, जोशी एंड खरे साहब, K H A R E, Khare साहब, इन दोनों के द्वारा यहां पर एक्सकेवेशन करा गया था। फिर हम देखते हैं कायथ कल्चर, जो कि उज्जैन से रिलेटेड है। Kayatha culture, Kayatha culture, Kayatha culture Ujjain से रिलेटेड है, बस इतना ही आप याद रखिए। Kayatha culture is related with Ujjain. तो main site of the Kayatha culture of the Chalcolithic period यहां पर आपको देखने को मिलेगी। From here instance of pre Harappan, even Harappan sites या हड़प्पन जो कल्चर है वो देखने को मिल जाता है। प्लेस किसके लिए फेमस है? It is the birth place of mathematician that is astronomy Varahamihira, right. तो ये हमें याद रखना, उज्जैन जो है यहीं से वराहमिहिर मिहिर फेमस है, मतलब वराहमिहिर यहीं से थे उज्जैन से। कायथ कल्चर हम लोगों ने पढ़ लिया। फिर एरन इंस्क्रिप्शन, इस पे क्वेश्चन पूछा गया है, सती प्रथा के सबसे पहले एविडेंस जो है वो एरन इंस्क्रिप्शन में देखने को मिलते हैं। यहाँ पर ये जो दिख रहा है ना आपको, ये एक पिक की तरह देखने को मिल रहा होगा, राइट। तो यहाँ पर इंस्क्रिप्शन गुदे हुए हैं, ये कहां पर है? सागर में, राइट, सागर में है, सागर जिले में। एरन एक आर्कियोलॉजिकल साइट है, किसके द्वारा डिस्कवरी करी गई थी? तो ये हमें याद रखना है कृष्ण दत्त वाजपेयी के द्वारा, कृष्ण दत्त दत्त वाजपेयी के द्वारा, वाजपेयी जी के द्वारा। तो ये वाजपेयी जी वाले नहीं, अटल बिहारी वाजपेयी जी की बात नहीं कर रहे हैं हम लोग। तो यहां पर आपको याद रखना है कृष्ण दत्त वाजपेयी जी के द्वारा इसके बारे में पता चला था एरन इंस्क्रिप्शन के बारे में। Chalcolithic tools and remains have been found here. It is from this place that the first archival evidence of the practice of sati is found from here only. अगर हम बात करते हैं आवारा मंदसौर इंस्क्रिप्शन की, तो वहां पर आवारा इंस्क्रिप्शन देखने को मिलता है। ऐसी अगर आप देखें नवाद टोली, नवाद टोली जो है फेमस है जी, कहां पर जी? खरगोन, खरगोन, राइट, खरगोन जो है यहां पर नवाद टोली बहुत फेमस है, राइट। तो महेश्वर में ये आपको देखने को मिलता है। मेन सेंटर था चालको स्टोन एज का, मालवा कल्चर। फिर आप देखेंगे इसके अलावा वेसनगर जो विदिशा में है, तो जो नेम है, नाम है Vidisha, found in the Brahmin and Jain text of Vidisha district only. और इसके जो मतलब मेन फाउंडर जो थे वो थे B R Bhandarkar, Shri D R, sorry B R नहीं, डी आर भंडारकर।
भंडारकर, ठीक है, भंडारकर, ये आपको याद रखना है बच्चों। तो याद रखना है आपको किसकी फाउंड, किसने फाउंडेशन करी थी, डी आर भंडारकर साहब ने। और यहां पर एक स्तंभ लोकेटेड है, उसका नाम क्या है, गरुड़ स्तंभ। क्या है, गरुड़ स्तंभ। क्या है गाइस, गरुड़ स्तंभ, ये आपको याद रखना है बच्चों। तो यहां पर आप देख सकते हैं गरुड़ स्तंभ लोकेटेड है। तो मैंने आप लोगों को काफी सारी अलग-अलग लोकेशंस के बारे में पढ़ाया है, जितनी इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं। अब हम लोग कुछ रिलीजियस टूरिस्ट प्लेस के बारे में भी बात कर लेते हैं। देखो हिस्ट्री में ये जो पैलेसेस हो गए, प्लेसेस हो गई, ये आज का जो लेक्चर था ना, इसमें मैंने कुछ नहीं करा है, तुमको अलग-अलग लोकेशन पे घुमाया कि भैया तुम गुफा में भी घूम लो, तुम इस टूरिस्ट प्लेस में भी घूम लो। अब रिलीजियस साइट्स में जैसे सांची हो गया, इसके बारे में हम लोग पढ़े है ना। तो सांची के बारे में डिस्कवरी जनरल टेलर साहब ने करी थी। कब करी थी, 1818 में, 1818 में ये देखने को मिलता है। तो यहाँ पर कुछ तीन स्तूप बने हैं, इनके बारे में भी मैंने आपको बता दिया है। जो महास्तूप है वो बिल्ड करा गया था अशोक के द्वारा, एम्परर अशोक, राइट। जो वेदिका है वो क्या है, वुडन की तरह देखने को मिलता है। Ashoka inscription is to stop the confederacy and all, दुनिया भर की बातें हैं। भोजपुर मुरेल खुर्द करके क्षेत्र है, वहां पर भी कुछ स्तूप देखने को मिलते हैं, ये इस तरह से आप देख पा रहे होंगे। देवथौरगढ़ स्तूप ये सब भी लोकेटेड है इस तरह से, इनके बारे में पढ़ लीजिएगा। जैसे सतधारा है, तो सतधारा भी एक प्रकार से स्तूप है। ये सांची से 9 किलोमीटर दूरी पर है, 9 किलोमीटर दूरी पर है सतधारा करके स्तूप, ये आपको याद रखना है, सांची से 9 किलोमीटर दूरी पर है। ये भी एक प्रोमिनेंट बुद्धिस्ट साइट है, जो स्तूप, चैत्य और रॉक स्ट्रक्चर्स जो भी बने हुए हैं ना, right, it's very famous, right. तो ये आप याद रखिएगा। फिर हम भारत के स्तूप की बात करें तो ये सतना में लोकेटेड है, इस पे क्वेश्चन आ चुका है, सतना में लोकेटेड है भारत का स्तूप, भारत का स्तूप, राइट। कहां पर लोकेटेड है गाइस, सतना में। तो भारत का स्तूप it is located in Satna district and was originally built by whom, Ashoka only. Its boundary wall and pylon gate were constructed in Shunga period, ये भी हमें याद रखना है गाइस। फिर इसके अलावा अगर हम बात करें हिंदू कई सारे टेम्पल्स हैं, तो इनके बारे में मैं क्या ही बताऊं। हमारे महाकाल के बारे में तो जय महाकाल आप लोग बोल दीजिए, लिख भी दीजिए कमेंट बॉक्स में। तो महाकाल के बारे में क्या ही बोले, तो Mahakaleshwar temple is located in Ujjain. Omkareshwar कहाँ है ये अब आप लोग बताएंगे, मेरे को लगता है कि सबको मालूम होगा ओमकारेश्वर मंदिर कहाँ पर है। कितनी ज्योतिर्लिंग है ये भी आप लोग बताएंगे, टोटल कितनी ज्योतिर्लिंग है ये भी सारे के सारे बच्चे प्लीज बताइएगा। तो महाकालेश्वर जो टेम्पल है ना, it's the main centre of Hindu religion which is the only south facing Jyotirlinga of India. तकरीबन 12 ज्योतिर्लिंग है, तो यहाँ पर से आप देखकर लिख भी सकते हैं कमेंट बॉक्स में, बट यहाँ पर आप देख सकते हैं फोटोग्राफ महाकालेश्वर उज्जैन में है। फिर ओमकारेश्वर नेक्स्ट आ गया, ये खंडवा में देखने को मिलेगा, राइट। कौन सी नदी के किनारे है, तो on the river bank of the river Narmada at Mandhata, right. ये घाट है, मंधाता घाट है। तकरीबन 12 ज्योतिर्लिंग जो थी यहां पर देखने को मिली थी, due to which situated on the. अब यहां पर भी आप देखेंगे ना, जो सामने इस तरह से आकार बना हुआ है पानी का, वो ओम की तरह है, इस तरह से ओम की तरह, राइट, ये आप याद रखिएगा। फिर आगे बढ़ते हैं जैन टेम्पल। तो कई सारे जैन टेम्पल्स मध्य प्रदेश में देखने को मिलेंगे, जिनमें से बैतूल में आपको मुक्तागिरी टेम्पल देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप फोटो को भी देख सकते हैं, जैन टेम्पल में मुक्तागिरी तकरीबन बावन टेम्पल्स हैं, बावन टेम्पल्स हैं दिगंबर जैन के, right, which is situated in this place. तो ये बहुत सारी मतलब बहुत अलग अलग चीजें हैं, बहुत फेमस भी है। तो जैन टेम्पल मुक्तागिरी आपको बैतूल में देखने को मिलेगा। कहाँ देखने को मिलेगा गाइस? बैतूल, ठीक है। मेरा भी गला लग गया तुम लोगों को बारे में बोल बोल के। खैर, तो बैतूल में देखने को मिलेगा मुक्तागिरी का टेम्पल। फिर आप देखेंगे पुष्पगिरी, ये कहाँ पर है? देवास में। तो देवों को हम क्या चढ़ाते हैं? पुष्प चढ़ाते हैं। पुष्पगिरी देवास में देखने को मिलेगा। कहाँ देखने को मिलेगा? देवास में। तो पुष्पगिरी ये आप टेम्पल देख सकते हैं, located in Dewas, right. This is the main education centre of Jain also, right. फिर आप देखेंगे सोनागिरी टेम्पल, सोनागिरी ये कहां पर है? जैन पिलग्रिमेज साइट, ये दतिया में है, दतिया। तो ऐसे करके याद रख लो, सोने का दांत लगवाने वाला हूं मेरा जब दांत टूटेगा, ना टूटे तो बेटर है, लेकिन हाँ सोने का अगर कोई आप लोगों में से कोई लगा देगा तो मैं जरूर तोड़ लूंगा उसको। तो याद रखना है सोनागिर कहाँ पर है जी? दतिया में है, ये आप याद रखना है। इसमें भी कई सारे मंदिर हैं, 108 करीब मंदिर हैं। फिर गोमतगिरी आप देखेंगे आपको इंदौर में देखने को मिलेगा। यहाँ पर बहुत बड़ी एक इस तरह से आप देख सकते हैं, बहुत लंबी एक मूर्ति है, राइट, तकरीबन 27 फीट की, 27 फीट की, और लॉर्ड बाहुबली की ये मूर्ति है, स्टैचू है बनी हुई है, राइट। तो ये आपको याद रखना है। पावगिरी खरगोन में है, राइट। फिर हम देख सकते हैं ताजुल मस्जिद, ये आपके भोपाल में देखने को मिलेगा, राइट। ताजुल मस्जिद बहुत बड़ी, मतलब it is considered as one of the biggest mosque of Asia. Tajul Masajid मस्जिद हो गई, राइट, पिंक कलर के स्टोन से ये बनी हुई है, राइट। देन आप देख सकते हैं ताजुल के अलावा दरगाह ए हकीमी, दरगाह ए हकीमी की बात करें तो ये जो दरगाह है ये आपको बुरहानपुर में देखने को मिलेगी, and is the holy place of Dawoodi Bohra community. तो ये होली प्लेस है किसकी जी? Dawoodi Bohra community, right, Dawoodi Bohra community की ये एक बहुत ही फेमस होली प्लेस थी, राइट। दरगाह ए हकीमी की बात करिए तो ये दरगाह बुरहानपुर में स्थित है। ये दरगाह दाऊदी बोहरा समुदाय का एक पवित्र स्थान है, ये आप याद रखिएगा, है ना। तो ये आप लोगों ने देखा रायसेन का भी दरगाह मौजूद है। अब आपसे अगर पूछा है कि रायसेन का दरगाह किसका दरगाह है, तो ये आपको याद रखना है हजरत पीर फतेह उल्लाह, राइट, शाह चिश्ती, राइट, इनका ये दरगाह देखने को मिलता है आपको रायसेन में, राइट। चलिए तो ओके सर, तो अभी हम लोगों ने काफी सारी चीजें कवर करी हैं। मैंने आप लोगों को अगर बोला जाए तो काफी सारे पोर्शंस को करवाया है। कल की क्लास में मैं सारी की सारी लिटरेरी पर्सनालिटीज के बारे में बताने वाला हूं, किसने कौन सी किताबें लिखी, ये सारी की सारी चीजें बहुत अच्छे तरीके से मैं कवर करवाने वाला हूं। आज हम लोगों ने बहुत ही सारी टूरिस्ट डेस्टिनेशन साइट्स के बारे में पढ़ा, पीछे आपको दिख रहा होगा। तो ये मैं आपका ट्रेलर जो कल का है वो मैं आज दे रहा हूं। मैं आप लोगों से दरख्वास्त करूंगा प्लीज देखिए जरूर।
मैं जो पढ़ा रहा हूँ ना, इसको हल्के में मत लीजिएगा, बहुत सारी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ। ये इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रीलिम्स में अगर नैया पार लगाएगा तो वो यही लगाएगा। So guys, that's all from my side. I hope you enjoyed the lecture. Thanks a lot guys for listening as usual, very patiently and peacefully. कल फिर से एक और लेक्चर आएगा जिसमें हम लोग कवर करेंगे, और संडे को एमसीक्यू की तकरीबन तीन घंटे की सीरीज होगी, तकरीबन डेढ़ सौ क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। So thanks a lot guys, thanks a lot, thanks a lot, bye bye, take care.